नमस्कार। इस वेबिनार में या मास्टर क्लास में मैं आपका स्वागत करता हूं। You are welcome in this master class. और इस मास्टर क्लास में आपको जो चीज़ें मिलने जा रही हैं वो निश्चित रूप से आपकी लाइफ के लिए बेहद इम्पोर्टेंट हैं, क्योंकि वो सिर्फ जानकारी नहीं है बल्कि आपकी ट्रांसफॉर्मेशनल स्किल्स भी हैं जिनको मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। आपका ये सवाल हो सकता है कि ये वेबिनार क्या मेरे लिए है, ये मास्टर क्लास क्या मेरे लिए है? तो मैं आपके साथ ये भी शेयर कर रहा हूं कि ये किसके लिए है। एक बार कंधे सीधे करके बैठिए। ये स्टूडेंट्स के लिए है जो ये मानते हैं कि उनको बेहतर परफॉर्मेंस के लिए अच्छा कॉन्फिडेंस चाहिए, माइंड का ट्रांसफॉर्मेशन चाहिए, पॉजिटिव न्यूरोप्लास्टिक चेंज चाहिए अपने माइंड में, या न्यूरल पाथवे पॉजिटिव चाहिए। ये यूथ के लिए है जो बेहतर तरीकों से अपनी पोटेंशियल को चैनलाइज कर लें। कपल्स के लिए है ताकि वो अपने रिश्तों को और मजबूत करें, जहां पर एम्पैथी की जगह आप कह सकते हैं कि एक इंडिफरेंस आ जाता है रिश्तों में, चीजें खराब हो जाती हैं। आप एक बार फिर अपने रिश्तों को फ्रेश कर सकते हैं अगर आप माइंड टेक्निक जानते हैं। वैसे भी आपने मिड लाइफ क्राइसिस के बारे में सुना ही होगा, जब एक उम्र के बाद या एक समय के बाद आप अपने पार्टनर में या लोग अपने पार्टनर में इंटरेस्ट खोना शुरू कर देते हैं और वो शादी एक गलत रास्ते की तरफ चल पड़ती। ये I mean business persons के लिए है जो अपने बेहतर गोल्स को अचीव करना चाहते हैं, और उन इंडिविजुअल्स के लिए है जिनके पास कोई मेंटल, इमोशनल, फिजिकल इशू है। उनके बारे में मैं अभी डिटेल में बात करूंगा। आप में से कई लोगों ने हैंड रेज किया है, निश्चित रूप से आप कुछ कहना चाहते हैं मुझे। तो इस वर्कशॉप की खास बात ये रहेगी कि जब तक आपके क्वेश्चंस पूरी तरह से रिजोल्व नहीं हो जाएंगे, मैं इस वेबिनार को या मास्टर क्लास को नहीं छोड़ूंगा। तो अब आप निश्चिंत हो जाइएगा, लेकिन क्वेश्चन हम बाद में लेंगे। अगर हम बीच में लेंगे तो हमारी जो वर्कशॉप की एक फ्लो है और आप कह सकते हैं कि जो उसके बेनिफिट हैं वो मिस हो जाएंगे। इसलिए आप पूरी तरह से निश्चिंत रहे, मैं पूरे एक एक सवाल का जवाब आपको दूंगा। आप में से बहुत लोगों के अपने पर्सनल इश्यूज होंगे, फैमिली के इश्यूज होंगे, पर्सनैलिटी के, इमोशनल, मेंटल, डिप्रेशन, एंजाइटी। मुझे मालूम है कि हर घर घर की बीमारियां ये बन गई हैं।
दूसरी बात यह है कि मेरी तरफ से टेक्नोलॉजी is okay. आप अगर अपने एंड पर कोई भी चैलेंज देखते हैं तो आप अपने नेटवर्क को एक बार चेक कर लीजिएगा। और इसका आनंद लेने के लिए आप किसी भी व्यवधान यानी कि डिस्टर्बेंस से थोड़ी देर के लिए दूर रहिएगा। कई मोमेंट ऐसे आएंगे जब आपको लगेगा कि ये चीज़ मुझे नोट करनी चाहिए थी, तो आपके पास अगर नोटबुक भी है, कोई पेन है तो बहुत अच्छा रहेगा। यहाँ से मैं आपके साथ जुड़ रहा हूँ। जो चीज़ें मैं शेयर करूँगा वो साइंटिफिक होंगी। मैं एक टेक्निक के बारे में बात करूंगा, उसे हम न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग कहते हैं। पॉपुलरली इस टॉपिक को NLP के नाम से जाना जाता है। पूरे वर्ल्ड में NLP basically जितने भी बड़े कॉरपोरेट के CEOs हैं, MDs हैं, बिजनेस पर्सन्स हैं, स्पोर्ट्स पर्सन्स हैं, कम्युनिकेटर्स हैं, और वो लोग जो किसी भी बीमारी को ठीक करना चाहते हैं वो अपने माइंड को प्रोग्राम करते हैं पीक परफॉर्मेंस के लिए। दूसरी टेक्निक का मैं बीच बीच में नाम ले सकता हूं, उसका नाम है न्यूरोप्लास्टिसिटी। ये भी 21st century की एक न्यूरो साइंस है। तो मैं इन्हीं को बेस बनाकर आपकी 5 लाइफ के बारे में बात करूंगा। और ये 5 लाइफ्स हैं आपकी हेल्थ। सिंपल सी बात है कि जब हमारी हेल्थ अच्छी नहीं होती, चाहे वो मेंटल हेल्थ है, इमोशनल हेल्थ है या फिर फिजिकल हेल्थ है, तो हम कभी भी अच्छा महसूस नहीं करते। हमें यूं लगता है कि सारी जिंदगी, I mean दुनिया का मीनिंग हमारे लिए बेकार हो जाता है, क्योंकि वो बीमारी हमारी सारी पोटेंशियल को आप कह सकते हैं कि खराब कर देती है। हमारे सोचने का ढंग तरीका अलग हो जाता है, हम अपने लोगों को सलाह भी डिफरेंट देते हैं जब हम बीमार होते हैं। तो एक बड़ा एरिया आपकी लाइफ का हेल्थ। दूसरा बड़ा आपकी लाइफ का है वो है आप कह सकते हैं कि फाइनेंशियल फ्रीडम। पैसा हमारे लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। ये एक ऐसी चीज है, ये ऐसी एनर्जी है, अगर ये बहुत ज्यादा है तो शायद कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर ये नहीं है तो बहुत फर्क पड़ता है। और पैसे के लिए हम हमेशा चाहते हैं कि हमारे पास बेहतर मनी हो, ताकि हम अपनी नीड्स को ही पूरा ना करें बल्कि दुनिया के लिए भी काम आए। मैं उसके बारे में खुद खूब बातें करूंगा और आपको कुछ टेक्निक्स भी बताऊंगा, और आप सरप्राइज्ड होंगे कुछ टेक्निक्स को लर्न करके कि कितना इजीली हम अपनी लाइफ को बदल सकते हैं। उसी तरह से बाकी तीसरा एरिया है, आप कह सकते हैं आपका सोशल इम्पैक्ट, यानी कि आप सोशली कितना अच्छा बनना चाहते हैं।
फोर्थ है आपकी रिलेशनशिप्स और फिफ्थ है आपकी स्पिरिचुअलिटी, यानी कि आपका खुद के साथ कैसा कनेक्शन है। ये 5 एरिया अगर आपके बेहतर हैं तो मैं मानता हूं कि आप एक बैलेंस्ड और हैप्पी लाइफ जी रहे हैं। कि ये पांचों एरिया में ऐसा लगता है कि एक एरिया तो बढ़ गया है और बाकी में हम पीछे रह गए हैं। ये तो वही वाली बात है कि हमारा एक हाथ अगर लंबा हो जाए तो हम इसे ग्रोथ तो कह सकते हैं, पर इसे सही ग्रोथ नहीं कह सकते। इसलिए जरूरी है कि आप एक एक पॉइंट को ध्यान से समझें। मैं अपने करीब करीब 27 साल के एक्सपीरियंस को आपको शेयर कर रहा हूँ। जो भी चीज मैं दूंगा वो दिल से दूंगा, आप भी दिल से लीजिएगा। कोई राशनिंग नहीं करूंगा, सवालों का जवाब दूंगा। हाँ, आपको आगे बढ़ने के लिए मैं आपको आमंत्रित भी करूंगा मेरी जो मास्टर सिग्नेचर वर्कशॉप्स हैं उनके लिए, उनकी भी जानकारी मिलेगी। लेकिन इसी वर्कशॉप में आपको इतना कुछ मिलने जा रहा है कि आप ये कहेंगे कि ये कम से कम 2 दिन की वर्कशॉप के बराबर मुझे ये फ्री वर्कशॉप में मिल गया। इसलिए मैं इसको वर्कशॉप या मास्टर क्लास कहता हूँ। It's not a webinar. तो आप आराम से मेरे साथ जुड़े रहिएगा। मुझे मालूम है बीच बीच में सवाल आएंगे, आप अपनी नोटबुक में उन्हें नोट कर लीजिएगा। मैं वो एक एक सवाल का जवाब देकर ही इस वेबिनार को छोड़ूंगा, चाहे मुझे कितना भी समय लग जाए, उसकी आप कोई भी चिंता ना करें। एक एक क्वेश्चन को मैं लूंगा। तो शुरू करते हैं फ्रेंड्स कि मैं आपके साथ क्या शेयर करने जा रहा हूं। एक एक पॉइंट को आपके साथ मैं शेयर करूंगा एक प्रेजेंटेशन से, और ये प्रेजेंटेशन यहां से शुरू होती है कि सबसे पहले मैं इस वेबिनार में या मास्टर क्लास में आपको एक चीज बताऊंगा, वो है हमारा subconsciousmind. इसके बारे में आपने सुन तो बहुत रखा है, किताबें भी पढ़ रखी है, पर कई बार ऐसा लगता है कि दुनिया या कोई काउंसलर इसके बारे में ज्यादा जानता है, हमारे पल्ले कुछ नहीं पड़ता। और हम यही कहते रहते हैं कि हमारे सबकॉन्शियस में बहुत पावर होती है, बहुत पावर होती है, और वो भी कहता रहता है जो किसी भी पावर को यूज नहीं कर रहा। बहुत सारे लोगों को मैंने सुना है 27 सालों में, राम सर हमारे सबकॉन्शियस में बड़ी पावर होती है। मैं कहता हूँ यस होती है, लेकिन तुम अपनी बीमारी को क्यों नहीं ठीक कर लेते? ये ऑटो इम्यून डिजीज आ गई है, क्यों नहीं ठीक कर लेते? आप अपनी सोच को, अपने बिलीफ को क्यों नहीं बदल लेते? आपको सिर्फ ये जानकारी होना कि आपके सबकॉन्शियस में पावर है, ये तो उसी पैरट या तोते वाली कहानी है कि एक मालिक ने अपने तोतों को रटाया, उसने रटाया कि एक शिकारी आएगा, जाल बिछाएगा, दाना डालेगा, लालच बुरी बला है, लालच में नहीं फंसना।
और उसने खूब तोतों को ट्रेंड किया। तोते गाने लगे, शिकारी आएगा, जाल बिछाएगा, दाना डालेगा, लालच बुरी बला है, जाल में नहीं फंसना। शिकारी ने एक दिन सोचा कि अब तोते पूरी तरह से ट्रेंड हो गए, अब मैं इनको फ्री छोड़ देता हूं। तोतों ने उड़ान भरी, जंगल की तरफ गए। गाना एक ही चल रहा था, कौन सा? कि शिकारी आएगा, दाना डालेगा, जाल बिछाएगा, लालच बुरी बला है, जाल में नहीं फंसना। पांचों चीज क्लियर थी। और सडनली उन्होंने देखा कि एक जंगल में कहीं जाल बिछा हुआ है, वहां दाने भी पड़े हैं। गाना गाते रहे और वो दानों के लालच में चले गए। गाना अभी भी गा रहे थे और सब जाल में फंस गए। शिकारी ने जाल पीछे अपनी कमर पे डाला, उन्हें अपने घर ले जाने लगा, लेकिन सभी तोते जाल के अंदर एक ही बात गा रहे थे, शिकारी आएगा, दाना डालेगा, जाल बिछाएगा, लालच बुरी बला है, जाल में नहीं फंसना। फ्रेंड्स, यही हमारे साथ हो रहा है। सही बात तो है, यही हमारे पास हो रहा है। हम कहते रहते हैं कि हमारे पास एक सबकॉन्शियस है, उसमें असीमित पॉसिबिलिटीज हैं हमें धन कमाने की। हमारी ये नॉलेज हमें बहुत सारे लोगों को अभी अमीर नहीं बना पाई। हमें ये मालूम है कि हमारा माइंड हमारी बीमारियों को ठीक कर सकता है, फिर भी वो लोग बड़े बीमार हैं। इसे साइकोलॉजी में क्लासिक अजम्पशन के नाम से जाना जाता है। यानी कि हमारे पास ये तो मालूम है कि हम क्या क्या कर सकते हैं, लेकिन हो कुछ नहीं रहा। तो आज हम इस सबकॉन्शियस के बारे में जानेंगे और ये भी जानेंगे कि ये कैसे चलता है, कैसे काम करता है और क्या क्या ये आपके साथ पंगा लाइफ का कर सकता है अगर आप इसमें इसको अच्छी तरह से ट्रेंड करना नहीं जानते। याद रखिएगा, ये बहुत अच्छा नौकर है लेकिन बहुत ही खतरनाक मालिक है। अगर आप अपने माइंड को चलाना जानते हैं तो आप इस दुनिया के बड़े वीर हैं, और अगर नहीं जानते तो फिर माइंड आपको बेसिकली चला रहा है और आप यही कह रहे हैं कि एक दिन शिकारी आएगा, दाना डालेगा। कहानी कहने का मतलब है कि अब आपको इस रोल को बदलना होगा, आज आपको मौका। दूसरी चीज, मैं आपको मैजिक ऑफ NLP सिखाऊंगा और पहली चीज मैं आपको वेलनेस की बात करूंगा, अभी भी करता हूं। मैं और आप जिस शताब्दी में जी रहे हैं इसे हम 21st century कहते हैं। यहाँ बहुत अपॉर्चुनिटीज हैं, यहाँ पर बहुत सारे ड्रीम्स पूरे करने की हमें अपॉर्चुनिटी, मोहलत मिली हुई है। जैसी जिंदगी हम जी रहे हैं पहले ऐसी नहीं थी। अब से 40 साल पहले हमारे पास ये कम्युनिकेशन की फैसिलिटी नहीं थी, ट्रांसपोर्टेशन की भी नहीं थी, इतनी अपॉर्चुनिटी भी नहीं थी जितनी आज है। लेकिन साथ ही इस 21वीं शताब्दी ने हमें चैलेंजेस भी दिए हैं। आज दुनिया में सबसे ज़्यादा दवाइयाँ अगर एंग्जाइटी और डिप्रेशन की बिक रही हैं तो हमारे देश में बिक रही हैं। स्कूल जाने वाले बच्चे सबसे अधिक स्ट्रेस, एंग्जाइटी और डिप्रेशन के शिकार हो रहे हैं। 4 में से 3 बच्चे साइकोसोमेटिक डिजीज, मोटापा, वायलेंट बिहेवियर, डिप्रेशन, पेरेंट्स के साथ आप कह सकते हैं कि वो खराब रिश्ते, इससे आगे वर्ड में क्या बोलूं, इनके शिकार हो रहे हैं। याद रखिएगा, वो ऐसा नहीं करना चाहते थे, लेकिन उनके दिमाग के अंदर जो इंस्क्रिप्शंस या पैटर्न्स आ रहे हैं उनके जिम्मेदार वो नहीं है, हमारा समाज है और हम भी हैं। हम ये मान लेते हैं कि हम जो भी वो कर रहे हैं उनकी गलती है, नहीं, ये सोसाइटी की गलती है। आज मैं इसकी भी बात करूंगा। आप में से कई लोग हो सकते हैं कि जिनको एंग्जाइटी की प्रॉब्लम आ गई है, ऐसा लगता है कि दम घुटता है, दिन भर सर में दर्द रहता है, माइग्रेन हो गया है, या फिर कोई आपको लगता है कि ओसीडी आ गया। ओसीडी समझते हैं ना आप? अगर आप समझते हैं तो जरूर फिर आप इसके बारे में जानते होंगे। जहां पर एक आदमी बार बार हाथ धोता है तो घंटों धो रहा है, आप बैठे हैं बाथरूम में तो 7-7 घंटे तक नहा रहे हैं, अगर ताला चेक करें तो पूरी रात ताला ही चेक कर रहे हैं, दरवाजा चेक करें कार का तो दरवाजा ही चेक करते जा रहे हैं 50 बार, और आपको लगता है कि हम बिल्कुल ठीक हैं। फिर हम फोबिया के शिकार हो रहे हैं। किसी को बंद जगह का फोबिया है, अगर किसी को आप में से है तो याद रखिएगा ये ठीक नहीं है, इससे रिश्ते खराब होंगे हमेशा। किसी को हाइट का फोबिया है, अगर आपको है तो ठीक कर लीजिएगा, एनएलपी ठीक कर देगी, क्योंकि हाइट के फोबिया के बाद आप कभी भी सफलता की ऊंचाई पर नहीं जाएंगे, और अगर सफलता आपको मिल भी गई तो आप ऐसा गेम खेलेंगे कि फिर असफल होने का पैटर्न आपके दिमाग में आएगा। कई बार लोग कहेंगे यार तुम्हारे अंदर क्या गड़बड़ है, इतनी मेहनत करके कहाँ पहुंचते हो और फिर कोई ना कोई पंगा कर देते हो। ये स्क्रिप्ट है माइंड की, इसे ही न्यूरोप्लास्टिक या एनएलपी कहते हैं। इसके अलावा बहुत सारा और भी इशू है जिसको हम एंग्जाइटी डिप्रेशन कहते हैं। और यहां से शुरू होता है हमारे पास पैनिक अटैक, नार्सिस्टिक बिहेवियर, जिससे रिश्ते टूट जाते हैं। और अगर बीमारियों का नाम लें तो सारी बीमारियां साइकोसोमेटिक हैं। साइको का मतलब है आपका माइंड यानी कि brain, soma means somatic means आपका शरीर, यानी कि वो बीमारियां जो आपके शरीर में दिखाई दे रही हैं वो आपके माइंड में कहीं पैदा हुई थी। लक्षण शरीर में दिखाई दे रहे हैं जिनके डिफरेंट नाम आपने शरीर के अंगों के साथ जोड़ दिए हैं। लीवर में हो गया तो लीवर सिरोसिस कर दिया, किडनी में होगी तो किडनी फेलियर कर दिया, थायराइड होगी तो हमने थायराइडिज्म बोल दिया, यानी कि ऑर्गन्स के नाम में। लेकिन बीमारी एक ही आपको कि आप माइंड में डिसईज लिए घूम रहे हैं और उसी का नतीजा है आपकी सारी डिजीज, चाहे वो साइकोसोमेटिक हो या ऑटो इम्यून। अगर आप ठीक करना चाहते हैं तो दो तरीके हैं। एक जो तरीका आप अपना रहे हैं, वहां पर कई बार यही कहा जाएगा कि बस आप इनको सप्रेस तो कर सकते हो और कुछ नहीं, और डॉक्टर भी आपसे यही कहेंगे अधिकांश कि आपके माइंड में कोई स्ट्रेसर पड़ा हुआ है।
मुझे भी यही कहा था जब मुझे बीमारी थी माइग्रेन की, एलोपीसिया की, रूमेटाइड अर्थराइटिस, पेप्टिक अल्सर, इन्हीं की वजह से मैं अपनी पढ़ाई भी पूरी नहीं कर पाया। और वहीं से मुझे ये टेक्निक भी मिली क्योंकि मैं अपने आप को हील करना चाहता था। अगर आप ये इश्यू को फेस कर रहे हैं अपने घर में या अपनी लाइफ में, तो NLP यानी कि मेरी ये स्किल्स आपके बहुत काम आएंगी। और ये भी हो सकता है कि अगर आप NLP सीख लें तो अगले 10 सालों में जो खर्च करें आप पैसा, वो कम से कम लाखों में बचा सकते हैं। और उससे भी इम्पोर्टेंट है कि आप अपनी लाइफ के उतने साल खराब नहीं करेंगे। ये मैं आपको एक एडवाइस करूंगा, दूंगा। दूसरी चीज है कि आप अपनी मनी मास्टरी कर सकते हैं। पैसा सिर्फ मेहनत से आता है, कभी भी आप पैसे की एनर्जी को पढ़िएगा। पैसा तब आएगा जब आपके माइंड के अंदर एक विशेष प्रकार का पैटर्न बनेगा। इसे लिख लीजिएगा भले ही, इसे हम न्यूरोप्लास्टिक चेंज कहते हैं। आपका ब्रेन हर एक थॉट के साथ बदलता है। अगर मैं आपसे कहूं कि जब से आपने इस वेबिनार को देखना शुरू किया है, आपका ब्रेन वैसा नहीं रहा। 21st century की न्यूरोसाइंस की ये टेक्निक बताती है कि हर थॉट आपके ब्रेन को बदलता रहता है, स्ट्रक्चर को, माइंड को ही नहीं, स्ट्रक्चर को। यानी कि हमारा ब्रेन, जिसको हम न्यूरो के नाम से कह सकते हैं, प्लास्टिक की तरह है जिसे हम किसी भी शेप में डाल सकते हैं। अगर मैं ये कहूं मुझे भी एक दिन पैसा कमाना है, तो ये थॉट भी मेरे ब्रेन में जाएगा, लेकिन सिर्फ हमारे ब्रेन में उस समय केमिकल न्यूरोप्लास्टिक चेंज आएगी, यानी कि थोड़े से केमिकल ऊपर नीचे होंगे और हमारा ब्रेन थोड़ी देर के लिए अपनी शेप को बदलेगा और हम सोचेंगे कि मैंने अपना थॉट क्रिएट कर लिया कि पैसा मेरे पास आएगा, लेकिन ये केमिकल न्यूरोप्लास्टिसिटी है। साइंटिस्ट और न्यूरो साइंटिस्ट ये कहते हैं कि ये थोड़ी देर के लिए तो काम करेगी, फिर ये समाप्त हो जाएगी। इसीलिए अधिकांश गोल जो हम याद कर लेते हैं या लिख भी लेते हैं या फिर हम किसी मोटिवेशनल स्पीकर को सुनते हैं, तो हमारे ब्रेन में सिर्फ केमिकल न्यूरोप्लास्टिक चेंज होती है, थोड़ी बहुत देर तक या एक आध दिन में वो समाप्त हो चुकी होती है, क्योंकि वह ब्रेन फिर अपनी शेप में वही आ जाता है जैसा पहले था। लेकिन अगर इस थॉट को आप एक पर्टिकुलर टेक्निक से एक तीव्र इंटेंसिटी के साथ डालें तो ये आपके ब्रेन में केमिकल न्यूरोप्लास्टिक चेंज नहीं करता, बल्कि ये थॉट आपके ब्रेन के अंदर स्ट्रक्चरल न्यूरोप्लास्टिक चेंज कर सकता है। और जैसे ही आपके ब्रेन के अंदर फ्रेंड्स स्ट्रक्चरल न्यूरोप्लास्टिक चेंज आ जाए, अब ये थॉट आपके RAS factor को एक्टिवेट करता है। आपके ब्रेन में ग्रे मटेरियल में एक ऐसा एरिया होता है ब्रेन के अंदर जिसे हम RAS कहते हैं। गूगल कर लीजिएगा, इसे मेडिकल डॉक्टर भी आपको बता देंगे। इस RAS factor की खास बात यह होती है कि अगर आपने अपने थॉट को न्यूरोप्लास्टिक चेंज के अनुसार डाल दिया है, तो अब आपका brain reticular activating system RAS के द्वारा आपको इतनी ऊर्जा देगा कि आप उन अपॉर्चुनिटी के साथ जुड़ जाएं जहां से आपको धन आएगा। इसे कभी भी आप कंफर्म कर लीजिएगा। तो जो चीज आज मैं दे रहा हूं वो आपके लिए सिर्फ पैसे के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। आप अपने बच्चों के भी तो RAS factor strong करो, तभी तो वो उन अपॉर्चुनिटी को ढूंढेंगे जो उनको IIT, CPMT या PMT की तरफ ले जाएंगे। अगर आप जिंदगी में सफलता चाहते हैं तो पहले RAS factor को स्ट्रॉन्ग कर लीजिएगा। आपका माइंड इतना पावरफुल है कि वो इस अपॉर्चुनिटी को ऑटोमेटिकली पहचानना शुरू कर देगा। अब मैं इसकी भी बात करूंगा, आप भी चाहते हैं ना? अगर हाँ तो एक बार आई जरूर टाइप करिएगा। और तीसरा, मैं आपके साथ, आप अगर एक बिजनेस पर्सन हैं, अगर आप एक बिजनेस पर्सन हैं, एंटरप्रेन्योर हैं, या आप एक एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं या एक बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, तो आप नेक्स्ट लेवल पर अपने आप को कैसे ले जाएं, यानी कि बिजनेस 2.0 को कैसे अचीव करें। और ये तभी अचीव कर सकते हैं कि पहले आप यू 2.0 को एंजॉय करें, ठीक है ना? क्योंकि जितना भी बिजनेस है वो आप ही का एक्सटेंशन है। ये तीन चीजें मैं आपको दे रहा हूं, लेकिन अभी एक चीज और भी है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। आप 21st century का एक करियर के बारे में शायद जान गए होंगे। 21st century का बनी बिगेस्ट मार्केट है वेलनेस, और आप NLP career बना सकते हैं। It is a new gen career, यानी कि आप एक NLP life coach भी बन सकते हैं मेरी तरह। यहां पर अगर आप लाइफ में चाहते हैं कि आप सेटिस्फाई रहें, जितने आप उम्र में आगे बढ़ें उतनी ही आपकी डिमांड हो, आप कभी भी रिसेशन के शिकार ना हो, लोगों को पॉजिटिव चीज देते देते आप भी इतने पॉजिटिव रहें कि रोज आप एक विनर की तरह आगे बढ़ते रहें। और हाँ, आप एक कंट्रीब्यूशन भी करें तो आप एक करियर भी शुरू कर सकते हैं। और NLP one of the biggest market है आपके लिए, अपॉर्चुनिटी है आपके लिए। इन चार चीजों को मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। लेकिन पहली जो तीन चीजें हैं, वेलनेस, मनी एंड बिजनेस, मैं कम से कम 4 या 5 टेक्निक आपके साथ शेयर करूंगा। इन टेक्निक से आप इमीडिएटली अपना रिजल्ट प्राप्त करेंगे। ऐसा नहीं होगा कि मैंने टेक्निक सिखा दी और मैं आपसे कहूं अब एक साल बाद मिलेंगे, नहीं। It will work from today tonight बस, and from today itself you will see the magic. मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि ये मेरा अनुभव रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं इनको। एक बार कंधे सीधे करिए, लेकिन एक छोटा सा इंट्रोडक्शन। आप में से कई लोग पहली बार मुझे देख रहे होंगे। मेरा नाम Ram Verma है। मैं पिछले 27 सालों से लोगों को एम्पावर कर रहा हूं। ये मेरी छोटी सी जर्नी है। 1 मिलियन से अधिक लोगों को मैंने लाइव, यानी कि अगर पेंडेमिक के बात भी करें तो थोड़े से लोग ऑनलाइन और बाकी लाइव एड्रेस किए हैं 1 मिलियन से ज़्यादा। और अगर मैं कहूँ डिजिटली तो it is much, I mean more. मैंने करीब 10,000 से अधिक लोगों को अपनी वर्कशॉप दी है जिसका नाम NLP subconscious reimprinting master practitioner cum coach programme है। मैंने 5 किताबें लिखी हैं और इस वक्त जब आप इस वीडियो को देख रहे हैं, I mean इस वेबिनार को ज्वाइन कर रहे हैं, मेरे इस वक्त यूट्यूब पर 4,49,000 एक चैनल पर सब्सक्राइबर हैं। गूगल पर अगर आप मेरा नाम टाइप करेंगे तो आप इंडिया में किसी भी लाइफ ट्रांसफॉर्मर के रिव्यूज को जब पढ़ेंगे तो मेरे बहुत ज़्यादा उनसे मिलेंगे, एक बार पढ़कर देखिएगा। और उनकी रेटिंग है 4.9। उसी तरह से 350 रिव्यूज आपको मिलेंगे Facebook पर एक बेहतर या बेस्ट रैंकिंग के साथ। तो मेरी ये स्टोरी ऐसे है, लेकिन ऐसा नहीं था। मैं अपनी लाइफ में कभी ट्रेनर बनना ही नहीं चाहता था। बेसिकली हुआ यूं कि मैं बचपन से ही कुछ ट्रॉमा का शिकार हो गया और वहां से कुछ बीमारियां मेरे साथ लग गई। बचपन में माइग्रेन, जब ग्रेजुएशन में आया तो पेप्टिक अल्सर, और पोस्ट ग्रेजुएशन में गया तो पेप्टिक अल्सर इतना बढ़ गया कि मुझे वो छोड़नी पड़ी। जॉब किया, थोड़ी दिन के तक ठीक ठाक काम चलता रहा, फिर अचानक at the age of say around 30-31 I got rheumatoid arthritis, यानी कि गठिया भाई, जिसको आप ऑटो इम्यून डिजीज कहते हैं। और एक डॉक्टर ने मुझे कहा कि आप खड़े भी नहीं हो पाएंगे, it is too much, जो फैक्टर जब उन्होंने चेक किया। और यहाँ से मुझे लगा कि अब सब कुछ रुक गया है। एंग्जाइटी, डिप्रेशन, एक तरह से डेस्परेशन लाइफ में बढ़ गई। अगर मैं बैठ जाता तो मुझसे खड़ा नहीं हुआ जाता था, खड़ा रहता था मैं तो बैठा नहीं जाता था, इतना दर्द और इतनी सूजन घुटनों में बढ़ चुकी थी। RA factor भी बहुत आगे था। और तब मुझे शायद लॉ ऑफ अट्रैक्शन था या पावर ऑफ मिरेकल्स थे कि मुझे एक टेक्निक के बारे में पता चला। उसका नाम है NLP, neuro linguistic programming. Neuro का मतलब हमारा ब्रेन किस तरह से किस लैंग्वेज से प्रोग्राम होता है और किस तरह से हमारी प्रोग्रामिंग बन जाती है किसी भी पैटर्न को करने की। और मैंने इसको सीखना शुरू किया। निश्चित रूप से मेरे पास कई चैलेंज थे, मैंने फिर भी इस टेक्निक को सीखा और एट the age of 34 मैंने अपने आप को क्योर कर लिया। फिर मैंने इस टेक्निक को लगाया अपने गोल्स पर, क्योंकि माइंड में अगर पावर है तो मैं अपने गोल्स को पूरा करूंगा। 35 की एज में, यानी कि एक साल बाद मैंने इसकी छोटी छोटी ट्रेनिंग देनी शुरू कर दी।
37 की एज में मैंने एक स्कूल को फाउंड किया जहां पर अब 2500 से 3000 बच्चों के बीच में पढ़ते हैं। And it is one of the best schools of that town, I mean district, not town. और ये मेरी सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी थी। कमाल की बात थी कि ये तब मैंने शुरू किया था जब हमारे पास ना पैसा था, ना ही अच्छी बिल्डिंग थी, बिल्डिंग भी नहीं थी, और ना ही हम पे एजुकेशन थी कि किस तरह से स्कूल को चलाया जाता है। But it is one of the best schools we have given to the society. उसके बाद मैंने अपने करियर को शुरू किया और तब से ये जर्नी चल रही है। मैं आज आपके साथ बैठा हूं और मैं ये मानता हूं कि मेरा और आपका मिलना ये मात्र चांस नहीं है, ये एक प्रीडेस्टिन्ड चॉइस है। ये पहले से निर्धारित कोई ना कोई शक्ति है जो मुझे और आपको मिला रही है एक मैसेज को देने के लिए। ऐसा ही मैसेज मुझे मिला था जिसे हम मिरेकल मैसेज कहते हैं। जब आपके माइंड के अंदर कोई ना कोई छुपी हुई भावना रही होगी कि आपने इस ऐड को देखा और आपने रजिस्टर कर लिया, वरना इस ऐड को बहुत सारे लोगों ने देखा था और जितने लोग ज्वाइन कर रहे हैं इसके करीब 3 गुना लोगों ने रजिस्टर भी किया था। लेकिन सबके लोगों के जो माइंड के पैटर्न थे उन्हें वो यहाँ तक लेकर नहीं आए। याद रखिएगा, इसी तरह से जो भी चमत्कार का मैसेज हमें मिलता है वो ऐसे ही मिलता है। सो मैं अगर ये मानता हूं कि आप यहाँ पर प्रीडेस्टिन्ड मीटिंग के तहत बैठे हैं तो ये मेरा हक बनता है और मेरी ड्यूटी बनती है कि मैं आपको अपना पार्ट, अपने परिवार का अंग मानते हुए जो भी इन 2 घंटों में दूंगा वो बेस्ट दूंगा। शुरू करते हैं फ्रेंड्स। ये मेरे बारे में एक आप देखेंगे ऊपर लेफ्ट में फरवरी 1, 2004 को लिखा था और teaching the mind to go in right direction, इतना बड़ा हिंदुस्तान टाइम्स ने, ठीक है ना। ये मेरी कुछ ग्लिम्पसेस हैं 1 डे वर्कशॉप्स की और ये मेरी 5 डे वर्कशॉप्स की ग्लिम्पसेस हैं। इस तरह से आप कह सकते हैं कि जो NLP के बैचेस हैं, they were the biggest batches not only in India but in many other countries also. ये मेरा लोगों के लिए ट्रांसफॉर्मेशन था और 10,000 लोगों में से 2 तरह के लोग थे। कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने अपनी बीमारियों के लिए, अपनी फैमिली के डिप्रेशन एंजाइटी के लिए, अपने बैड स्टेट के लिए NLP सीखी, और कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने लोगों को ट्रांसफॉर्म करने के लिए कोचिंग इंडस्ट्री में जाने का फैसला किया। दोनों ही लोग अपनी जगह पर अपना काम कर रहे हैं। आप भी उनमें से एक हैं और आप इस वेबिनार से बहुत कुछ गेन कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। पहला point, understand your subconscious properly. और इससे पहले कि ये क्यों करें, इसलिए कि आज हमारे पास बहुत मसले हैं।
स्टूडेंट के मसले हैं, यूथ के मसले हैं, ये बहुत ज़्यादा स्ट्रेस्ड हैं। कपल्स के मसले हैं कि उनके बीच का जो प्यार है वो समाप्त होता जा रहा है। हमारी अदालतें बर्डन्ड हैं डिवोर्स केसेस से। हमारी फैमिली में अपैथी या नार्सिज्म आ चुका है। हमारे entrepreneurs and business person stressed हैं और हमारे इंडिविजुअल्स को बहुत सारी डिप्रेशन, एंजाइटी के इशू हैं। इसलिए जरूरी है कि आप अपने सबकॉन्शियस को समझ लें। इसे समझने के लिए आप यूं समझिए कि हम कैसे चीजों को रिसीव कर रहे हैं और अपने माइंड में डाल रहे हैं, और ये माइंड में जो इवेंट डलती जा रही है जब से आप पैदा हुए हैं, ये क्या कर रहे हैं अगले 5 मिनट में बताऊंगा। और फिर 1 घंटे तक मैं आपको स्किल सिखाऊंगा, ट्रेनिंग दूंगा। उनके कुछ स्टेप्स होंगे, आप उन्हें नोट कर सकते हैं, उनको एंजॉय भी कर सकते हैं, और कुछ को मैं एंजॉय कराऊंगा और आपको लगेगा ये तो मेरी जिंदगी का सबसे बेस्ट पल था और मैं तो ठीक भी हो गया हूं। हो सकता है इसी वक्त आपकी कोई बीमारी भी ठीक हो जाए जिसे आप लिए घूम रहे हैं। कोई डिप्रेशन, कोई एंजाइटी आप लिए घूम रहे हैं, शायद वो आज ही अगले 20 मिनट में ठीक हो जाएगी जब मैं आपको माइंड की टेक्निक सिखाऊंगा। मैं इसीलिए कह रहा हूं कि ये मेरा तजुर्बा है और मेरा यकीन भी है। शुरू करते हैं फ्रेंड्स। ये मैं और आप हैं। वैसे तो हम इस आदमी से तो स्मार्ट ज्यादा हैं जिसे हम देख रहे हैं, और ये तो एक मेटाफोरिकल पिक्चर है ह्यूमन बीइंग की। और इसके ऊपर देखिए यहाँ लिखा है रियल इवेंट। जब से हम पैदा होते हैं, जब हमारी लाइफ में रियल इवेंट्स चलती रहती है। जैसे ही पैदा होते हैं थप्पड़ लगता है नर्स का, उल्टा लटका कर रोना शुरू करें, और यहाँ से ये थप्पड़ और ये प्यार चलता ही रहता है जिंदगी भर। कभी कोई गले लगाता है, कभी कोई नई चीज सिखाता है, कभी कोई गले काटने की बात करता है, तो कभी कोई नुकसान करता है। हर पल हमारी लाइफ में इवेंट्स चलती रहती हैं और इन इवेंट्स को हम 3 बड़ी सेंसेस से लेते हैं, 5 से लेते हैं, लेकिन 3 मेन है। कुछ चीजों को हम लर्न करते हैं विजुअली, यानी कि अब आप आंखों का प्रयोग कर रहे हैं। जब आप अपने केमिकल इक्वेशन को, स्पेलिंग्स को, डायग्राम्स को याद करते हैं तो इन आंखों का प्रयोग करते हैं। जब आप किसी का चेहरा पहचानते हैं, अपने घर का एड्रेस देखते हैं, अपने घर पर आते हैं, गाड़ी चलाते हैं, तो आप विजुअल सेंस का प्रयोग करते हैं, जिन्हें आंखें कहते हैं। दूसरी सेंस है जिसे हम ऑडियो कहते हैं। कुछ चीजों को आप देखते नहीं, सुनते हैं। मेरे शब्द आप तक जा रहे हैं, ये दिखाई नहीं दे रहे, आप अपने कानों का प्रयोग कर रहे हैं। तो मैं कहूंगा ये ऑडिटरी सेंस है। जितनी भी लैंग्वेज है इसी से हम लर्न करते हैं। तीसरी है काइनेस्थेटिक। कुछ चीजों को ना आप देखते हैं ना सुनते हैं, उसे आप फील करते हैं। तो काइनेस्थेटिक बेसिकली टच का सिनोनिम है, फीलिंग का। फॉर एग्जाम्पल, आप किसी टेबल को, चेयर को टच करके ही बता सकते हैं ये कितनी ठंडी है, गर्म है, ठीक है ना। उसको आप देखकर नहीं बता सकते ये गर्म है कि ठंडी है, तो आपको टच करना होगा। और आप अपनी स्किन को जब यूज करते हैं टच करते हुए, तो ये दुनिया का सबसे बड़ा सेंसर है।
यस, आपकी स्किन दुनिया का सबसे बड़ा सेंसर है और ये आपकी आंखों से भी ज्यादा आपको इंफॉर्मेशन देता है जाने अनजाने में। इसीलिए कभी भी आप अपनी स्किन को डिसेंसिटाइज मत करिएगा। ये आपको बहुत अच्छी अच्छी डिसीजन मेकिंग में इमोशंस क्रिएट करती है। ये रियल इवेंट हमारे माइंड में जब आती है तो डायरेक्टली हमारे माइंड में जाती है नहीं, हमारा माइंड किसी भी इवेंट को लेने से पहले पहले एक फिल्टर से गुजारता है और फिल्टर में तीन चैनल है। पहले का नाम है डी फॉर डिलीशन। कुछ चीजों को आप डिलीट कर देते हैं। मैंने जितनी चीजें बोली ना, आपको सेंस क्लियर है, पर जो का त्यों आप बोल देंगे नहीं, कुछ वर्ड्स आपने डिलीट कर दिए। हमारे माइंड की एक खास बात है कि कुछ चीजों को डिलीट करता है, लेकिन अगर हमारे बच्चे पूरे साल पढ़ें और एग्जाम के दौरान सभी कुछ डिलीट कर दें तो फेल हो जाते हैं। यही तो कारण है कि हमें NLP सीखनी चाहिए कि किन चीजों को डिलीट करना था और किन को नहीं। कुछ चीजों को हम डिस्टोर्ट करते हैं, मीनिंग निकाल देते हैं। तुमने मेरा फोन नहीं उठाया, इवेंट नंबर 1, लेकिन आप इसे डिस्टोर्ट कर देंगे, अब तुम मुझे प्यार नहीं करते, ये आपकी डिस्टोर्शन है। और तीसरा है जनरलाइजेशन। कुछ चीजों को हम जनरलाइज करे बैठे हैं, यानी कि कोई बिलीफ जो सच नहीं था हमने मान लिया। अधिकांश बीमारियों के आपके बिलीफ जनरलाइज्ड हैं। डायबिटीज ठीक नहीं होती, कैंसर ला इलाज है, दम्मा दम के साथ जाता है, माइग्रेन ठीक ही नहीं होता जी, ऑटो इम्यून ठीक ही नहीं होती जी। ये सारे के सारे याद रखिएगा जनरलाइज्ड बिलीफ है, लेकिन हमने इन्हें यूनिवर्सल ट्रुथ बनाकर अपना बिलीफ बना लिया है और वही आइडेंटिटी भी तैयार कर ली है। पैसा खराब होता है, पैसे से लोग बिगड़ जाते हैं, पैसा कमाना बड़ा मुश्किल है, पैसा ऐसे ही नहीं रुकता, पैसे से दुश्मन आ जाते हैं, पैसा रिश्तेदार लेकर भाग जाते हैं। ऐसे बिलीफ आप पैसे के भी रखते हैं। ये सब जनरलाइज्ड बिलीफ है, ओपिनियन थी ये किसी की, लेकिन हमने बिलीफ बना लिए। रिश्तों जी का जंजाल है, रिश्ते बचते कहाँ हैं, कौन किसकी देखभाल करता है, और ये बिलीफ हमारे रिश्तों के हैं। दुनिया बड़ी जालिम है, दुनिया बड़ी खराब है, दुनिया से बच के रहना, ये हमारे बिलीफ दुनिया के हैं। और इन बिलीफ्स के साथ आपने हर चीज को जनरलाइज करना है। उसी शीशे से, उसी मिरर से, उसी दर्पण से चीजों को आप देखेंगे जो आपके जनरलाइज्ड बिलीफ। हर इवेंट को दोस्तों हम इस तरह से लेते हैं और ये इवेंट जो बाहर थी अंदर जाकर ये हमारी न्यूरल इवेंट बन जाती है। इसका मतलब ये है कि आपके न्यूरॉन्स में ये चली जाती है। ये न्यूरॉन्स जब आप पैदा होते हैं आपके ब्रेन में ब्रेन सेल्स होते हैं, इन्हें हम न्यूरॉन कहते हैं। इनकी संख्या 80 बिलियन से ज्यादा होती है। एक न्यूरॉन की मेमोरी की कैपेसिटी 82 जीबी से ज्यादा होती है। इतना बड़ा मेमोरी सेंटर लेकर आप पैदा होते हैं। और वैसे भी आपके न्यूरॉन बढ़ते रहते हैं जैसे जैसे आप मेमोरी का प्रयोग करते हैं प्रॉपरली। इसलिए कभी मेमोरी की कोई कमी नहीं पड़ती किसी भी उम्र में।
और ये न्यूरल इवेंट, इसे ही हम न्यूरोप्लास्टिक चेंज भी कहते हैं। इनमें से कुछ केमिकल न्यूरोप्लास्टिक चेंज बन जाती है, यानी कि हल्के न्यूरल इवेंट बन जाएंगे, और कुछ गहरी जिनको हम स्ट्रक्चरल न्यूरोप्लास्टिक चेंज कहते हैं। इन्हीं को हम मेमोरी भी कहते हैं और इन्हीं को परसेप्शन भी कहते हैं, इन्हीं को सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस भी कहते हैं और इन्हीं को सबकॉन्शियस के पैटर्न, इम्प्रिंट या स्क्रिप्ट भी बोलते हैं। इतने नाम दे रखे हैं हमने। हिंदी में इन्हीं को स्मृतियां कहते हैं, उर्दू में यादें कहते हैं, ठीक है ना। और याद रखिएगा, ये मेमोरी आपके पास बचपन से भरी हुई है और ये लाखों करोड़ों हैं। यही कारण है कि ये मेमोरी हर टाइम आपके मानस पटल पर आती रहती है, मेंटल स्क्रीन पर आती रहती है। आपका ब्रेन और समुद्र हमेशा रेस्टलेस हैं, ये कभी रेस्ट नहीं करते और आप उस रेस्टलेस में हमेशा जीते हैं। और जो जो थॉट आपका आता रहता है वो आपकी मेमोरी से ही निकल कर आता है या मेमोरी का ही इंटरप्रिटेशन होता है। और जो भी मेमोरी में थॉट आता रहता है, मानस पटल पर जो थॉट आता रहता है, वो आपके अंदर एक चीज पैदा करता है, उसे हम मेंटल स्टेट कहते हैं। आम आदमी इसे मूड कहता है, हिंदी में इसे मनोदशा कहा जाता है, क्रिकेट में इसे ही फॉर्म कहा जाता है, फिल्मों वाले लोग इसे ग्रूव कहते हैं और कॉर्पोरेट के लोग इसे जोन कहते हैं, हीलर इसे एनर्जी कहते हैं। और आप दो तरह की स्टेट में हो सकते हैं, या तो रिसोर्सफुल या अनरिसोर्सफुल। अब अगर आप बिजनेसमैन हैं, आप स्टूडेंट हैं, आप स्टूडेंट के पेरेंट्स हैं, आप कोई इंडिविजुअल हैं, कोई भी आप हैं, मेरी बात को गौर से सुनिएगा। एक एक लाइफ को खोल के बता देता हूं। अगर आप एक बिजनेसमैन हैं तो आपके लिए पैसा कमाना और बिजनेस को बढ़ाना बहुत आसान है। अगर आपका माइंड के 80 बिलियन न्यूरॉन फ्रस्ट्रेशन की जगह फ्लेक्सिबिलिटी को ले लें, कंफ्यूजन की जगह कंसंट्रेशन और डिसीजन मेकिंग की स्टेट को बना लें, ठीक है ना, तो आप इमीडिएटली आगे बढ़ सकते हैं, क्योंकि आपकी एक नेगेटिव स्टेट है और एक पॉजिटिव है। जो भी आप खोते हैं वो नेगेटिव स्टेट की वजह से खोते हैं, और जो भी आप पाते हैं तो वो आप पॉजिटिव स्टेट में थे इसलिए पा लिया। और अगर आप एक कपल हैं तो या तो आप नेगेटिव स्टेट में जीकर इस रिश्ते को ढो रहे हैं, और वो नेगेटिव स्टेट क्या है? वो है loneliness, apathy, indifference towards your partner, narcissism, enmity, anger.
और अगर आप रिश्तों में खुशियां लाना चाहते हैं तो एक स्टेट होती है न्यूरॉन्स की, उसका नाम होता है टुगेदरनेस, एम्पैथी, कंपैशन। लेकिन ये कहने से नहीं आती, ये सोचने से भी नहीं आती। ये एक मेंटल स्टेट है जिसमें 80 बिलियन न्यूरॉन का एक रूप में होना जरूरी है। यह टेक्निक आपको एनएलपी सिखा सकती है। अगर आप एक स्टूडेंट हैं या स्टूडेंट के माता पिता हैं तो आप ये जानते हैं कि बच्चा कंसंट्रेट करे तो सब कुछ लर्न कर सकता है। और आप चिल्लाते हैं कंसंट्रेट करो, पर आप कभी नहीं बताते कि कंसंट्रेट क्या है। Concentration basically state of mind है जिसके बच्चे को नहीं पता। कंसंट्रेशन के लिए 5 बड़े स्टेप होते हैं माइंड के अंदर: association, interest, making the picture in colours, creating a uniqueness in that content and creating the eye. जब इतना बच्चा करेगा तो कंसंट्रेशन कर लेगा, वरना उसकी जगह उसके पास पड़ा रहेगा डर एग्जाम का, सब्जेक्ट का, क्लास का, टीचर्स का। और अगर आप स्वस्थ हैं तो आप वेलनेस की स्टेट को जी रहे हैं जिसमें आप अपने डोज केमिकल्स को रिलीज करते हैं, डोपामीन, ऑक्सीटोसिन, सेरोटोनिन, एंडोर्फिन्स। और अगर आप बीमार पड़ रहे हैं तो अब आप कोर्टिसोल और एड्रेनालिन के चक्कर में पड़ गए हैं, और वो जो पॉजिटिव केमिकल्स हैं उनके लिए आपका माइंड और बॉडी तड़प रही है। इतना इंपॉर्टेंट है आपकी स्टेट का डिफरेंस। और आप किसी भी स्टेट में हो, आपकी बॉडी एक काम जरूर करती है, एक्ट करती है। आप कहेंगे नहीं नहीं मुझे गुस्सा आया था, मैंने कोई एक्शन नहीं लिया। आपके एक्शन लेने का तो आपको आइडिया ही नहीं होता सर। बेसिकली आपकी बॉडी में इमीडिएटली आपकी नसें श्रिंक हो जाती हैं, आपकी बॉडी का मीडियम एल्कलाइन से एसिडिक हो जाता है, आपकी इम्यूनिटी डिस्टर्ब हो जाती है इमीडिएटली, उसी पल आपकी हार्ट बीट बढ़ जाती है, बीपी बढ़ जाता है, शुगर आपके लीवर से इमीडिएटली रिलीज हो जाती है ब्लड में, और आपको लगता है कि डायबिटीज 2 हो गई है। आप एक्ट जरूर करेंगे, विजिबल नहीं है, इनविजिबल तो है। और याद रखिएगा जितनी भी डिजीज हैं वो हमारी बॉडी के एक्शन ही है, और ये वर्बल भी हो सकता है और नॉन वर्बल भी। वर्बल ही तो आप रोक देंगे, नॉन वर्बल तो चल ही रहा है। और याद रखिएगा जो एक्शन आप लाइफ में जी रहे हैं वही तो आपके रिजल्ट्स हैं, और इन रिजल्ट्स का सम टोटल, इसको आप पता है क्या कहेंगे? लाइफ। तो आप दो तरह की लाइफ जी रहे हैं, एक वो जिसमें आपके केमिकल्स बढ़िया निकल रहे हैं, जिसमें आपकी बॉडी अच्छी तरह से, जिसमें आपके सपने अच्छे हैं, जिसमें आप पैसा कमाने की राइट स्टेट में हैं, जिसमें आपकी वेलनेस स्टेट है, जिसमें आपके अपने संबंध बहुत बढ़िया हैं और आप खूबसूरत जिंदगी जी रहे हैं। अगर ऐसा है तो मैं आपको मुबारकबाद देता हूं। ये वेबिनार भी वैसे आपके लिए नहीं है, फिर भी आप ज्वाइन करें या ना करें, आप पूरी तरह से ब्लेस्ड हैं।
लेकिन अगर आप या आपके परिवार में कोई भी इशू है तो ये इशू अगले 10 साल बाद बढ़ सकता है। और ये क्या हो सकता है कि आज हमारे देश में एंग्जाइटी घर घर की कहानी है, डिप्रेशन हर घर में किसी न किसी को मिल रहा है, साइकोसोमेटिक डिजीज हम उसके शिकार होते जा रहे हैं, ओसीडी ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसीज और रिश्तों में नार्सिज्म ये बढ़ता जा रहा है। और अगर ये आपकी लाइफ में है तो आप लाइफ के एक ऐसे रास्ते पर चल रहे हैं जहां पर थोड़े दिन बाद ऐसा लगेगा कि रोड ब्लॉक आ गया लाइफ का। इसलिए मैं आपसे कहूंगा कि आप अपने माइंड को बेहतर करना सीखें। एनएलपी बेसिकली न्यूरल इवेंट पर काम करती है। मैं आपके लिए रियल इवेंट नहीं बदल सकता। अगर आप ये कहें कि मेरा पति या मेरी पत्नी ऐसी है या मेरे बच्चे ऐसे हैं या मेरा बॉस ऐसा है, मैं उन्हें नहीं बदल सकता। लेकिन आप उनका परसेप्शन आपके दिमाग में खतरनाक ना जाए, उन इम्प्रिंट्स को मैं कभी भी डिलीट कर सकता हूं। यानी कि मैं आपके न्यूरल इवेंट पर काम कर को बचा लूंगा। और यही सबसे बड़ा काम है न्यूरोप्लास्टिसिटी और न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग का। और यही मैजिक जब मैं लोगों के साथ करता हूं तो वो मुझे मैजिशियन बोलते हैं। ये बहुत बड़ी बात नहीं है, ये तो आज मैं आपको भी सिखाऊंगा। और मैं बता देता हूं कि क्या होता है अगर आपकी न्यूरल इवेंट निगेटिव चल रही है तो आपकी निगेटिव स्टेट है। और नेगेटिव स्टेट में पता है आपके शरीर में क्या होता है, दो केमिकल निकलते हैं, इन्हें फाइट एंड फ्लाइट केमिकल्स कहते हैं, स्ट्रेस केमिकल भी कहते हैं। और ये थॉट से ही निकलते हैं। ये निकलने तब चाहिए जब सचमुच में कोई हम खतरा हमारे सामने हो। इनका नाम है एड्रेनालिन एंड कॉर्टिसोल। और इनके 3-4 काम मेन हैं। इमीडिएटली जैसे ही आपकी बॉडी में नेगेटिव थॉट की वजह से कॉर्टिसोल निकलेगा, एड्रेनालिन निकलेगा, तो पढ़ लीजिएगा। पहला काम है कि आपके लीवर में जो भी एक्स्ट्रा शुगर है वो आपके ब्लड में चली जाएगी और इसी को डायबिटीज 2 कहते हैं। दूसरा काम ये होगा कि जो आपकी मसल्स उस शुगर को खाने के लिए तैयार थी, उस एंग्जाइटी की वजह से वो अपने काम को हैम्पर कर देंगी। तीसरा काम ये होगा कि आपकी नसें श्रिंक हो जाएंगी। और चौथा ये कि इसमें चलने वाला जो ब्लड है उसकी स्पीड बढ़ जाएगी आपकी हार्ट बीट के साथ। इसे हम हाई ब्लड प्रेशर और पैल्पिटेशन कहते हैं, जो एंग्जाइटी में आप ऑलरेडी कई लोग इस समय एक्सपीरियंस कर रहे होंगे। और ये एनएलपी से हटाया जाता है पूरी तरह से। क्या इसकी कोई गारंटी है? यद्यपि गारंटी वर्ड अच्छा नहीं है, पर मैं ये कह रहा हूं 100% रिजल्ट आप पहले ही दिन गेन कर सकते हैं अगर आप पैल्पिटेशन के शिकार हैं तो, पैनिक अटैक के शिकार हैं। तीसरा काम ये करते हैं ये कि जब कोर्टिसोल बार बार निकलता है तो आप कितना भी कम खाएं, याद रखिएगा, वह फूड आपके लीवर में जाकर फैट में कन्वर्ट होता है और ये फैट आपके बेली के ऊपर सेंट्रल ओबेसिटी की तरह दिखाई देता। इतने सारे नुकसान होते हैं, याद रखिएगा। तो ये रिजल्ट अगर आपकी लाइफ में आ रहा है तो ओबेसिटी, IBS, migraine तो अलग है, और यहाँ पर जो डोपामीन है, सीरोटोनिन है जो हैप्पीनेस केमिकल है, ऑक्सीटोसिन है जो लव ड्रग है, एंडोर्फिन से जो हमारे लिए वेलनेस केमिकल है, और जो मेलाटोनिन है हमारा स्पिरिचुअल केमिकल, और ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन जो बच्चों में निकलता है, पर आजकल बच्चे स्ट्रेस की वजह से बौने हो रहे हैं। और इस सिम्टम को लिख लीजिएगा, इसे हम साइको सोशियो ड्वार्फिज्म कहते हैं। कहीं ऐसा ना हो कि आपका बच्चा जिसे पढ़ाई के साथ आप उसे बड़ी बाइक भी दे रहे हो, कार भी दे रहे हो, और उसके लिए बड़ी आप सिक्योरिटी भी देकर जाओगे, बड़े मकान भी देकर जाओगे, लेकिन उन्हें NLP भी देना, क्योंकि NLP से वो अपने ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन को दोबारा रिलीज करना सीख लेंगे, वो स्ट्रेस से बच जाएंगे। अगर यही न्यूरल इवेंट नेगेटिव हो जाए तो यही साइको न्यूरो इम्यूनोलॉजी ने बताया है PNI के द्वारा, ये मेडिकल साइंस कह रही, मैं नहीं, कि यह थॉट आपके व्हाइट ब्लड सेल्स पर जाता है और आपकी व्हाइट ब्लड सेल तीन तरह से काम करती है उस समय। जैसे ही उन्हें पता चलता है कि आपके पास बेकार न्यूरल इवेंट्स यानी कि मेमोरी पड़ी हुई है, पहला काम करती है आपकी इम्यूनिटी कि वो सरेंडर कर सकती है। ऐसे में लोगों को वायरल अटैक और कैंसर होता है, क्योंकि कैंसर डिजीज नहीं है, ये मात्र सिम्टम है बॉडी में। असली डिजीज ये है कि आपकी इम्यूनिटी ने कैंसर सेल को कई सालों से मारना बंद कर रखा है, वो सरेंडर कर चुकी है। क्यों किया है? क्योंकि आपके माइंड में कोई स्ट्रेस पड़ी है। दूसरा काम ये भी कर सकती है कि आपकी इम्यूनिटी ओवर रिएक्ट कर जाए। ऐसे में हमारे पास एलर्जी नाम की बीमारी आती है और ये कई बार खतरनाक हो जाती है। अगर आपके पास कोई भी एलर्जी है, डस्ट की है, वीट की है, समझ लीजिए आप अपने माइंड की प्लानिंग कर प्रोग्रामिंग कर लें, यह ठीक हो जाएगी। या फिर आपके पास साइकोसोमेटिक डिजीज है, ये तब होती है जब आपकी इम्यूनिटी आप ही के अंगों को मारने लगती है। अगर आपकी इम्यूनिटी आपके बालों की जड़ों को मार दे तो इसे एलोपीसिया कहते हैं, और आजकल ये यंग लोगों में खूब देख सकते हो, पैचेस में बाल निकलते हैं। ऐसा नहीं है कि आपकी सेल्स के साथ आपकी जो बालों की जड़ें हैं वो इन्हें रोक नहीं सकती, पर आपकी इम्यून सिस्टम ने इन्हें मार दिया। क्यों मार दिया? क्योंकि आपकी इम्यून सेल्स ओवर रिएक्ट कर रही हैं। ये कभी भी PNI Google करिएगा और आपको पता चल जाएगा। इसीलिए डॉक्टर्स भी ये कहते हैं कि जो ऑटो इम्यून डिजीज है जिसमें आपकी इम्यूनिटी आप ही के अंगों को मार रही है, ये माइंड की बीमारी है, दिखाई दे रही है बॉडी में। सफर तो बॉडी करेगी ना, बॉडी तो उस बिल्डिंग की तरह है जो एक आर्किटेक्ट कोई नक्शा बनाता है और उस पर बिल्डिंग खड़ी कर देता है, तो ये तो लैंड है।
ऐसे ही अगर वो थायराइड की ग्लैंड्स को मारने लगे आपकी इम्यूनिटी, इसे थायराइडिज्म कहते हैं। और हाँ, स्किन की सेल को मारने लगे तो याद रखिएगा इसे सोराइसिस कहते हैं। 20 million people are suffering from psoriasis in India. उनको एकदम से डिफरेंट तरीके की सिम्टम्स आते हैं। मैं इसके बारे में ज्यादा नहीं बोलूंगा, कभी भी आप गूगल करके सोराइसिस वर्ड डालिएगा and you can see the intensity of this disease. और यही अगर जोड़ों को नुकसान करने लगे आपका इम्यून सिस्टम, जो मेरे साथ भी हुआ था, मैं एंजाइटी से गुजर रहा था, पास्ट के ट्रॉमा थे मेरे पास, तो ये इसे रूमेटॉइड अर्थराइटिस कहते हैं। यही अगर आपके बीटा सेल्स को मारने लगे पैनक्रियाज को, तो इसे हम डायबिटीज 1 कहते हैं, क्योंकि अब बीटा सेल्स आपकी इंसुलिन नहीं बना रही और ये बच्चों में बड़ा कॉमन हो रहा है। इतनी बड़ी इंफॉर्मेशन अगर मैं दे रहा हूं तो इसका मतलब यह है कि मैं कुछ आगे भी आपके लिए विशेष लेकर आया हूं। सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, मेरी कोशिश है कि ये सूरत बदलनी चाहिए। ये दुष्यंत त्यागी जी की लाइन मुझे याद आ गई। मेरी कोशिश ये है कि अगर आपके पास इस तरह के कोई भी इशू चल रहे हैं जहां पर आप अपनी लाइफ को मस्ती के साथ बिंदास वे में नहीं जी रहे हैं, अगर आप अपनी मस्ती को खो चुके हैं तो एक बार फिर उसे आप एंजॉय कर सकते हैं। मैंने भी जीवन के 35th year में इस ब्रेक थ्रू को लिया था। नेवर लेट इन लाइफ, जब भी आपकी आंख खुले समझ लीजिए आप तभी डिसीजन ले, बाकी जिंदगी को बेहतर बना लेते हैं। ये हमेशा आपके पास एक प्लान होनी चाहिए। जैसे ही ये प्लान करेंगे तो आपको उसी तरह के मेंटोर्स, उसी तरह की टेक्निक और अपॉर्चुनिटी मिलती रहेगी। इसे हम लॉ ऑफ अट्रैक्शन भी कहते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अगर इतनी सी बात है तो ये रहे रिजल्ट जो मैंने आपकी बात करी थी। इनके नाम तो मैंने ले दिए, फिर भी ये रही वो सब चीजें। हमारी इम्यूनिटी जब भी कंफ्यूज या सरेंडर होती है तो ये बीमारियां हमारे शरीर में होती हैं और इनमें से कई बहुत खतरनाक है, ये आप भी जानते हैं। लूपस SLE, अगर इसको आप SLE डालेंगे तो how dangerous this auto immune is, I know. और कई लोगों को मुझे हील करने का मौका भी मिला है मेरे इन 27 सालों के करियर में, क्योंकि मैं जानता हूं कि अगर आपका माइंड शांत हो जाए तो आपको वही जोन मिल जाएगा जो आप 10वीं 12वीं क्लास में खूब नाचा करते थे, खेला करते थे। आपने कुछ नहीं खोया, आपने अपने जोन को खोया है, आपने अपनी प्लेफुलनेस को खो दिया है। वो प्लेफुलनेस, वो जोन, वो स्टेट ऑफ माइंड, वो फॉर्म आपको दोबारा मिल जाए NLP से, आपकी बॉडी और आपके सपने फिर उसी तरह से आगे बढ़ेंगे, उसी तरह से आप छलांग लगाएंगे लाइफ में, चाहे वो आपकी फिजिकल लाइफ हो, चाहे वो आपकी बिजनेस लाइफ हो, चाहे वो आपकी फाइनेंशियल लाइफ हो। ये मैं अपनी कन्विक्शन से कह रहा हूं और 10,000 लोगों के ट्रांसफॉर्मेशन के साथ जो मैंने अनुभव किया उससे कह रहा हूं।
आप आगे बढ़िएगा। चलिए अब बात करते हैं कि क्या क्या मैजिक मैं आपके परिवार के लिए लेकर आया हूं। इन मैजिक के साथ जुड़ते हैं और ये मैजिक सभी एरिया में होंगे। और मैं जानता हूं आपके तीन बड़े एरिया हैं। पहला एरिया है हेल्थ। मैं जानता हूं कि आप नहीं चाहते कि आपके परिवार में कोई भी आदमी मेंटली एंजाइटी, OCD, depression का कभी भी शिकार हो, तो उनसे आज से इंसुलेशन दीजिए। आप उन्हें एक मकान देते हैं कम से कम 1 करोड़ रुपए का, उन्हें जिंदगी का इंसुलेशन देते हैं, तो उन्हें आप मेंटल स्ट्रेस और एंजाइटी का इंसुलेशन क्यों नहीं देते? मैं तैयार हूं ना, तो आप उनके लिए दीजिएगा। और आज मैं यकीन करवा दूंगा आपको अभी थोड़ी देर बाद। इसी तरह से मैं आपके लिए पैसे का एरिया है और तीसरा रिलेशनशिप, इन तीनों के बारे में ही मैं थोड़ी थोड़ी बातें करूंगा। इसीलिए मैंने आपसे कहा कि आज 2 दिन की वर्कशॉप के बराबर आप इसका आनंद लेंगे। जब भी आपको लगे कि आपको आनंद नहीं आ रहा है, छोड़ दीजिएगा इस वर्कशॉप को, क्योंकि ये उन लोगों के लिए है जो अपनी ट्रांसफॉर्मेशन को बाकी चीजों से पहले रखते हैं। बहुत सारे लोगों के लिए मानस पटल पर दूसरी चीजें रहती हैं, लेकिन अपने लिए उसके पास समय नहीं होता, क्योंकि हमें यही सिखाया जाता है कि तुम अपने आप को तो सबसे लास्ट में लाओ, लेकिन अगर तुम अपने ट्रांसफॉर्मेशन के लिए काम करोगे तभी तो तुम बाकी चीजों के लिए ठीक रहोगे। तो चलिए, आप पहली बात है कि खुद की ट्रांसफॉर्मेशन की बात करता हूं। कुछ चीजों को मैं बताऊंगा। हो सकता है आप परिवार में सुन रहे हो इस बैठकर इस वर्कशॉप को, आप अपने परिवार को अपने साथ बैठाइएगा। हो सकता है उनके पास कोई ऐसा मसला हो जो चुपचाप मेरे साथ रिजोल्व कर लें, फ्री ऑफ कॉस्ट, गिफ्ट के रूप में। क्योंकि मैंने आपसे कहा था ना कि मैं और आप एक ही हैं। According to the monistic theory हमारे अंदर एक ही एनर्जी है। शेप, नाम, कलर, उम्र ये अलग है, लेकिन एनर्जी एक ही है। तो चलिए, पहला हम NLP का जो मैजिक ले सकते हैं वो ये है कि हो सकता है पास्ट में आपके पास बहुत सारी अब्यूज पड़ी हो, किसी ने आपको गलत तरीके से ट्रीट किया हो, कोई गिल्ट पड़ी हो, कोई रिग्रेट पड़ा हो, कोई टूटा हुआ सपना पड़ा हो, कोई बदला रिवेंज पड़ा हो, कोई ईर्ष्या, कोई हर्ट पड़ी हो, कोई आपने अपने आप को विक्टिम माना है ये पड़ा हो, कोई आपका बड़ा खिलौना जीवन का खो गया हो जिंदगी का बचपन में, कोई फेलियर, कोई ब्रेकअप, कोई एक्सीडेंट पड़ा हो। याद रखिएगा ये आपके माइंड के अंदर न्यूरोप्लास्टिक चेंज कर चुका है, वो भी स्ट्रक्चरल। इसे कैसे ठीक करें, क्या ये ठीक हो सकता है? मैं आज आपको एक टेक्निक सिखाने जा रहा हूं, और वो ये है कि आप अपनी पेनफुल मेमोरीज को हटा सकते हैं।
ये टेक्निक मैं 10 लाख लोगों को बता चुका हूं, पूरे वर्ल्ड की बात कर रहा हूं। हजारों स्टूडेंट्स को कॉलेजेस में जाकर, छोटे बच्चों को, तीसरी चौथी क्लास के बच्चों तक मैंने इन टेक्निक्स को सिखाया है। अधिकांश लोग आज जितने भी वीडियो आप NLP की देखेंगे इंडिया की, मैं ये कह सकता हूं कि अगर 100 लोग NLP की वीडियोज या इसके बारे में बात इंडिया में करते हैं तो उनमें से 97 लोग मेरे स्टूडेंट रहे हैं। और मैं प्राउडली इसको कह सकता हूं कि मैं उनके करियर, उनकी लाइफ को सार्थक बनाने में सहायक रहा हूं। ईश्वर ने या प्रकृति ने मुझे ये अपॉर्चुनिटी या जिम्मेदारी दी है। दूसरी चीज जो मैं आपके साथ कहना चाहता हूं कि NLP आपके लिए क्या कर सकती है। सारी टेक्निक मैं बताऊंगा ये पॉसिबल नहीं है। उसके लिए मैं आपको एक अपॉर्चुनिटी दूंगा कि मेरे साथ लाइफ लॉन्ग जुड़िए। कभी भी लाइफ में आपको मेरी जरूरत पड़े और आपको मेरे पे यकीन आए और आपको लगता है कि एक छोटी सी प्रॉब्लम जो घर में पड़ रही है और आपकी नींद खराब कर रही है, तो मेरी काउंसलिंग आपके लिए जिंदगी भर के लिए फ्री रहेगी जब मैं आपको कुछ बताने जा रहा हूँ। दूसरी चीज आप अब लाइफ में ये कर सकते हैं कि प्रेजेंट में हो सकता है आप किसी सिचुएशन में घिरे हुए हो और आपको लगता है कि मैं क्या करूं। वो रिश्तों का दर्द हो सकता है, वो फाइनेंशियल पेन हो सकता है, वो कोई और स्टक इश्यू हो सकता है। NLP उस इश्यू को रिजोल्व करे ना करे, लेकिन आपको इतना बड़ा कर सकती है कि आप उस इश्यू को इश्यू की तरह नहीं बल्कि एक इवेंट की तरह देखना शुरू कर दें और आपके अंदर जो एड्रेनालिन या कोर्टिसोल या ऊट पटांग केमिकल्स निकल रहे हैं, आप अपने आप को बचाकर उस प्रॉब्लम से बड़े होकर उसको रिजोल्व भी कर लें। ये NLP आपके लिए मैजिक कर सकती है। तीसरा काम कर सकती है कि जब हम 8 साल के होते हैं उससे पहले पहले हमारी सेल्फ इमेज लोग बर्बाद कर चुके होते हैं। हमारी सेल्फ इमेज के ऊपर इतने घाव होते हैं, हर आदमी हमें कुछ भी कहकर चला जाता है, तुमसे ये नहीं होगा, तुमसे ये नहीं होता, तुम ऐसे हो, तुम वैसे हो, और इतनी ब्रांडिंग हमारी कर दी जाती है कि जो हमारे अंदर की सेल्फ इमेज है वो कहीं दुबकी पड़ी रहती है, सरेंडर करे पड़ी है, डरी हुई रहती है। और अगर आप इस इमेज से अपने इन वुंड्स को हील करना चाहते हैं तो NLP आपके लिए मैजिक है। मैं एक बात बताना चाहता हूं, हो सकता है आपके पास बड़ा बंगला हो, गाड़ी हो, बड़ा बैंक बैलेंस हो, बड़े दोस्त भी हो, हो सकता है आपके पास वार्डरोब भी भरा पड़ा हो, हो सकता है आपसे लोग ऑटोग्राफ भी लेते हैं, लेकिन मुझे एक चीज मालूम है कि जब भी मौका मिले आप अपनी सेल्फ इमेज को और बेहतर, और बेहतर और वेलनेस के साथ बनाना सीख सकते हैं। आपकी सबसे बढ़िया गिफ्ट खुद को यही होगी कि वो कार तो खराब हो सकती है, उस बंगले से भी बड़े बंगले बन जाएंगे, उसमें भी एक दिन आपको नींद नहीं आती है, लेकिन अगर आपकी अपनी सेल्फ इमेज बेहतर बन जाए तो ये सबसे बढ़िया गिफ्ट है। लेना चाहेंगे?
अगर हाँ, तो इसको आज मैं बनाने की कोशिश करूंगा एक मोमेंट के साथ। पूरी आज बन जाएगी नहीं, लेकिन आज मैं आपको करके दिखा दूंगा कि ये रही आपकी सेल्फ इमेज, बताओ अब क्या होगा, और आप कहेंगे मैजिक हो रहा है ये। तो जो भी टेक्निक मैं बताऊंगा वो मैजिकल होंगी, बातें नहीं। अभी शुरू हो रही है, बस मैं इनको इस लिस्ट को बता दूं पहले। ऐसे ही अगर मैं आपसे कहूं heal your negative patterns of addiction and self destruction, आपके पास बहुत सारे एडिक्शन के पैटर्न हो सकते हैं, चाहे वो अल्कोहल का हो, गुटखे का हो, ओवर ईटिंग का हो, नेगेटिव थिंकिंग का हो, बार बार सेल्फ डिस्ट्रक्शन का हो कि आप मेहनत करते हैं फिर बर्बाद कर देते हैं पैसे को। हर रोज आप अपने स्पाउस के साथ प्यार करते हैं लेकिन रात को कुछ या अगले दिन ऐसी कुछ बात कह देते हैं कि फिर वो रिश्ता खराब हो जाता है और आप इसको कंट्रोल नहीं कर पा रहे। ये भी हो सकता है कि आपके पास कोई फोबिया पड़ा हो, ऊंचाई का, पानी का, और ये भी हो सकता है कि आप बार बार पैनिक अटैक में आकर अपने मूड के स्विंग को फेस कर रहे हो। फ्रेंड्स, ये भी हो सकता है कि आपके पास बैड ट्रिगर हो प्रोक्रेस्टिनेशन के, चीजों को कल पर टाल रहे हो। और ये भी हो सकता है कि आप इनर टॉक के शिकार हो चुके हो, रात भर आपकी इनर टॉक ही खत्म नहीं होती। इतना ही नहीं, ये तो मैं आपके ठीक करने के लिए ऊपर वाली टेक्निक को बता रहा हूँ, लेकिन इसके अलावा और भी बता देता हूँ। नई चीज मैं आपके लिए ये भी कर सकता हूँ कि NLP आपके लिए बड़ी वेल्थ और प्रोस्पेरिटी के उन पैटर्न को डाल सकती है जो लोगों ने खराब कर रखे हैं या आपके पास है ही नहीं। आप फिजिकल मेहनत खूब कर रहे हो, कॉन्शियसली प्लान भी कर रहे हो, लेकिन आपकी न्यूरोप्लास्टिक चेंज बनी नहीं रही। आज बनाकर मैं थोड़ा सा भेजूंगा आपको। आज मैं एक ऐसी प्लान, एक ऐसी टेक्निक भी आपके साथ शेयर करूंगा, प्रिसाइजली करनी होगी, 2 घंटे का तो नहीं मैं उसको टाइम दूंगा। जिस टेक्निक को मैंने पिछले साल खुद के ऊपर लागू किया, इसे हम डिड्रो पैटर्न ऑफ NLP कहते हैं। Diderot was a human, I mean was a big librarian once upon a time, और वहां से ये टेक्निक आई है। ये गूगल पर कभी भी ढूंढी जा सकती है वो पैटर्न, लेकिन उस पैटर्न को यूज करते हुए मैंने कुछ एक एक्शंस को जो रुके हुए थे उन्हें पूरा किया, और वो भी तेजी से। और पिछले साल सिर्फ 45 दिन में मैंने इसी टेक्निक को प्रयोग करते हुए अपने अंदर इतना मोटिवेशन, कॉन्फिडेंस, इनिशिएटिव, एटीट्यूड को डेवलप किया कि इन 45 डेज मैंने एक बुक भी लिखी और एक ऐसा कोर्स बनाया जिसे लोगों ने इतना सराहा कि आज भी उसके दीवाने हैं। पहले ही महीने में, इन्हीं 45 डेज में मैंने किताब भी लिख ली, मुझे पता नहीं कहाँ से एडिटर भी मिल गए, 3 लैंग्वेज में उसे मैंने पब्लिश भी कर दिया, और हाँ उसके ऊपर एक वर्कशॉप भी बना दी। और जैसे ही वर्कशॉप बनाई, in the very first month we got the registration worth rupees 40 lakh rupees.
कहने का मतलब है ये चीजें अगर मैं कर सकता हूं तो आप मेरे से बेहतर सिचुएशन में हैं, आप भी कर सकते हैं। आप कहेंगे कैसे? मैं बता रहा हूं। पहले मैं आपको पेनफुल मेमोरी हटाऊंगा, फिर 2-3 चीजें ठीक करूंगा, उसी में ये टेक्निक, और जब ये टेक्निक पूरी हो जाएंगी तब मैं आगे बढ़ूंगा, फिर मैं आपके सवालों के जवाब दूंगा। तैयार है? अगर हाँ, एंजॉय कर रहे हैं तो बिल्कुल करिएगा। मैं आपको बार बार ये नहीं कहूंगा कि रुको रुको रुको, नहीं। जब भी आपको लगे कि अब आनंद नहीं आ रहा है तो अपने आनंद को कहीं और ढूंढिएगा। मेरा आनंद यही है कि मैं आपको बेस्ट चीज दूं। चलिए बने रहिएगा। मैं आपको बताना चाहता हूं कि दुनिया के सबसे बड़े business people, they are using NLP, they are using NLP। यही कारण है कि दुनिया के बड़े से बड़े बिजनेसमैन एक एक घंटे के 10 मीटिंग के लिए $1 मिलियन देते हैं एंथनी रॉबिन्स को। नाम आपने सुना होगा। He takes $1 million for 10 meetings only, 10 hour के। वो सिर्फ NLP करते हैं और उसमें वो क्या करते हैं? He changes the limiting belief. वो तो मैं आज ही सिखा रहा हूं आपको। आप कहेंगे वही, बिल्कुल आपका लिमिटिंग बिलीफ बदल जाएगा और क्या है, आपको पॉजिटिव बिलीफ आएगा, आज ही आएगा, बिल्कुल। मैं आपको रिलेशनशिप मास्टरी की बात करता हूं। NLP is known for the communication. ये आपके अंदर के जो सेरोटोनिन की कमी पड़ गई है, सॉरी ऑक्सीटोसिन की, जिसको हम लव ड्रग कहते हैं, NLP उसे एक बार फिर तरोताजा कर सकती है। आप रिश्तों को एक बार फिर मजबूती के साथ जी सकते हैं। वैसे भी रिश्ता खोने की चीज नहीं है, ये बड़ी मुश्किल से हमें मिलते हैं, इससे हमें जीवन का मीनिंग मिलता है। NLP का मैजिक यही है कि रिश्तों को बेहतर कर लेती है। लाइफ का पर्पज ढूंढने के लिए और उस पर्पज के साथ अपना एक रूपता बनाने के लिए NLP सबसे बड़ा काम करेगी। आप अधिकांश लोग अपने पर्पज को ही नहीं ढूंढ पाते और अपनी जिंदगी में दिखाने के लिए तो सब कुछ हरा हरा है, लेकिन सब कुछ अंदर सूखा सूखा रहता है। एक आदमी कहता है कि यार मैं करोड़ों रुपए कमाता हूं, पर ये नहीं पता कि मैं जी क्यों रहा हूं। ये रियलिटी है। लेकिन वहीं पर अगर आप अपनी NLP के द्वारा ये अपने पर्पज को ढूंढ ले और उसके साथ अलाइनमेंट कर लें, तो यही वो मैजिक पल हैं जो NLP आपके लिए दे सकती है, आपके परिवार को भी। आप अपने लाइफ के ड्रीम डेज को तैयार कर सकते हैं, कैसा आपका दिन होना चाहिए फ्यूचर में। और साइंटिस्ट कहते हैं कि ये दिन जैसे ही आप फॉर्म करते हैं अपने सबकॉन्शियस में जाकर, ये दिन आप जल्दी ही जीने जा रहे हैं। यही मैजिक है कि आप, और हाँ, अगर आप बिजनेस पर्सन हैं या एंटरप्रेन्योर हैं, अब मेरी बात को गौर से सुनिएगा, जितने भी लोग यहाँ पर हैं, आप एंटरप्रेन्योर हैं या फिर बिजनेस पर्सन है या बिजनेस करना चाहते हैं, आपने एक चीज जरूर सुनी होगी, वो ये है कि हम अगर किसी भी सक्सेसफुल आदमी की मॉडलिंग कर लें तो हम उन्हीं पैटर्न को डेवलप कर सकते हैं और उन्हीं रिजल्ट्स को प्राप्त कर सकते हैं। तो आज मैं एक काम करता हूं, इस मॉडलिंग के को कराता हूं और मैं 5 बड़े लोगों के नाम लेता हूं, 4 के लेके देखता हूं। पहला लेते हैं रामदेव। आप उसे लाइक करते नहीं लाइक करते वो दूसरी बात है, लेकिन बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से आओ आप उसके एक थॉट को मॉडल कर सकते हैं और ये थॉट किसी किताब में नहीं मिलेगा और ना ही आपको कोई बिजनेस कोच देगा। और जैसे ही मैं दूंगा आप कहेंगे कि यस, यही अगर मैं अप्लाई कर दूं तो मैं रामदेव की तरह। जरूरी नहीं कि आप योगा बेचें, कुछ भी आप बेच रहे हो। इस थॉट को मैंने भी मॉडल किया था जब मैं मॉडलिंग सीख रहा था एनएलपी से, मुझे भी वही रिजल्ट मिले अपने फील्ड में, आपको अपने फील्ड में मिलेंगे। चलिए दूसरा हम ले लेते हैं अमिताभ बच्चन को, तीसरा ले लेते हैं महेंद्र सिंह धोनी को, और चौथा ले लेते हैं नवाजुद्दीन सिद्दीकी को। ये चारों लोग सक्सेसफुल हैं। इनके मैं आपको 10-10 बिलीफ दूंगा जब मैं आपको अपनी वर्कशॉप में लेकर आऊंगा, लेकिन आज 10-10 नहीं दूंगा, आज मैं इनके कोर एक एक कोर बिलीफ को दे दूंगा। आप उस बिलीफ को मॉडल कर लीजिएगा। मॉडल करने का मैं तरीका बताऊंगा, ठीक है। तो ये आपके बिजनेस को और आपके व्यक्तित्व को पूरी तरह से बदल देगी। यह अपने आप में एक दिन की वर्कशॉप के बराबर है, पर मैं इसे इतना सिंपल बनाऊंगा और आपको यकीन दिलवा दूंगा कि यार ये तो हो गया। बस जैसे ही आपके दिल में आए ये तो हो गया, फिर आप एक ही बात कहना, लाइफ is बिंदास, life is I mean very easy to live, ठीक है ना। ये मैं वायदा कर रहा हूं। और हम अब लोगों के माइंड की लैंग्वेज पढ़ सकते हैं। आपका बच्चा कह रहा है कि मैं आपसे एक एग्जांपल पूछता हूं रिलेशनशिप में, मान लेते हैं आप एक फादर हैं और आपका बच्चा है, मान लेते हैं वो 7th class में, 9th class में, वो कहता है I can't learn this topic, I can't learn mathematics, I can't solve this problem, I can't go further. पता है आप क्या कहेंगे? या फिर किसी मोटिवेशनल स्पीकर के पास ले जाएंगे, और या फिर आपके अंदर एक मोटिवेशनल आदमी जागेगा और क्या कहेंगे आप? आप कहेंगे नो बेटा, you can do it, you are so intelligent, you can do anything, you have to understand that you have potential. यही तो कहेंगे ना सब लोग। पता है आप कितनी बड़ी गलती कर रहे हैं? शायद आपको नहीं पता, चौंक जाएंगे, लेकिन सुनिएगा इस बात को। आज मैं आपको आपके बच्चों के साथ रिश्तों को बेहतर कर रहा हूं। हर चीज जो आप सुनते हैं जरूरी नहीं कि वो उस कॉन्टेक्स्ट में काम कर रही हो। जब भी आपका बच्चा ये कहे I can't learn mathematics, ये उसकी इनर रियलिटी है, और आप कह रहे हैं no you can learn mathematics because you are a good boy.
तो पता है आपकी इनर रियलिटी क्या है? That he can learn. और उसकी इनर रियलिटी क्या है? He can't learn. अब मुझे बताइए, आपकी इनर रियलिटी और उस बच्चे की इनर रियलिटी मैच कर रही है कि मिसमैच कर रही है? आपका जवाब होगा मिसमैच कर रही है। इसका मतलब है आप अपने ही बच्चे के मिसमैचर हो गए हैं। आप कहेंगे यस। इसका मतलब है कि हम मिसमैचर को कभी भी लाइक नहीं करते। बच्चा छोटा है, थोड़े दिन आपके साथ एंजॉय करेगा लाइफ को, 13 साल का होने दो, आपकी बात जो भी होगी उसका उल्टा करेगा, because आपने उसके साथ गलत कम्युनिकेशन किया है। हमें तो यही नहीं पता है कि बच्चा लेफ्ट माइंड से बोल रहा है कि राइट। कोई पेरेंट सीखने को तैयार नहीं। वो ये मान लेता है कि पेरेंटिंग अच्छे स्कूल में भर्ती करवाना और उसको कुछ एक एसी और बढ़िया सी बाइक देना ही पेरेंटिंग है। याद रखिएगा, ये पेरेंटिंग नहीं है। वो तो कई बार गिल्ट मनी की वजह से आप ये सब कर रहे हैं कि हमारे पास कुछ और देने के लिए नहीं तो पैसा ले लो, उनको NLP दीजिएगा। फिर क्या बोलना है, यही माइंड की लैंग्वेज मैं आपको पढ़ाऊंगा। और हाँ, मैं आपको एक करियर की बात भी करूंगा। तो सबसे पहले अब मैं आपसे वायदा जो किया था, पहले चीज जो मैंने पिछली स्लाइड में आपको बताई थी, पहली चीज कि how to come out the painful memories. और उसके बाद मैंने कहा था कि मैं आपको एक डिड्रो टेक्निक बताऊंगा जिससे मैंने 40 लाख रुपए कमाए। प्रोडक्ट का नाम भी बता दूंगा, उस कोर्स का नाम है awaken the God of miracles. ये 45 डेज में मैंने तैयार भी किया था। इसकी मुझे कोई जानकारी भी नहीं थी, पता नहीं मुझे कहाँ से आइडिया आते रहे, कौन सी अपॉर्चुनिटी खुलती रही, कौन सी ये टेक्निक की क्या कला थी। लेकिन मुझे इतना मालूम था कि इस डिड्रो टेक्निक के बारे में मैंने लॉ ऑफ सक्सेस में भी पढ़ा था। नाम ये नहीं था, पर उन्होंने बताया था कि अगर हम ऐसा करना सीख लें तो आप अपनी सफलता को कम से कम 10 टाइम्स फास्ट कर सकते हैं। तो जिस किताब को मैं 8-10 महीनों में लिखता, जिस प्रोग्राम को मैं 1.5 साल में बनाता और शायद ऐसा ना बना पाता, वो मेरे माइंड से न्यूरॉन के डेवलपमेंट से ऐसा कुछ हो गया। आप भी अगर सीखना चाहते हैं तो मैं बताने को तैयार हूं और पूरा बताऊंगा, हल्का सा करवा भी दूंगा। ठीक है, चलेगा? अगर चलेगा तो एक बार स्माइल के साथ आई लिखिएगा, मैं देखना चाहूंगा। और अब हम शुरू करते हैं how to delete the painful memory. याद रखिएगा, जब हमारे पास पेनफुल मेमोरी पड़ी होती है तो ये हमारे लिए स्ट्रक्चरल न्यूरोप्लास्टिसिटी बन जाती है, यानी कि हमारा माइंड और हमारे ब्रेन इसे परमानेंटली इंटीग्रेट कर लेते हैं। और कोई भी थॉट अगर नेगेटिव है वो इंटीग्रेट हो गया तो वो आपकी फिजिकल लाइफ में भी, मैरिड लाइफ में भी, आपकी फाइनेंशियल लाइफ में भी और आपकी फिजिकल यानी कि हेल्थ लाइफ में भी नुकसान करेगा ही करेगा, क्योंकि आपका माइंड और बॉडी हमेशा उस पुरानी मेमोरी के कारण अनकॉन्शियसली इंटरनली फाइट और फ्लाइट मोड में है, जिसमें आप याद रखिएगा, मैं एक चीज बता रहा हूं, आप कभी भी आप दो स्टेट में नहीं रह सकते। जिन पलों में आप दुखी हैं उस पल में आप सुखी नहीं हैं। जिस पलों में आप स्ट्रेस्ड हैं उन पलों में आप रिलीव्ड नहीं हैं। लेकिन पेनफुल मेमोरी अगर आपके पास पड़ी है तो आपके 80 बिलियन न्यूरॉन और 60 ट्रिलियन सेल्स के लिए वो रियलिटी है। कभी कभी आप दूसरी रियलिटी में आते हो, हंसते हो, खेलते हो, लेकिन वो इंटरनली वहीं की वहीं पड़ी हुई है। आप में से कितने लोगों को ये लगता है कि भाई जब आप आगे बढ़ते हैं या आगे बढ़ना चाहते हैं तो आपको ऐसा लग रहा है कोई पीछे से खींच रहा है, कोई मना कर रहा है, कोई आपको पकड़े खड़ा है? अगर ऐसा एक्सपीरियंस आपको होता है तो निश्चित रूप से आपके पास कोई पास्ट की पेनफुल मेमोरी पड़ी है जिसका आपको या तो पता है या नहीं पता है। कितने लोगों को लगता है यार फ्यूचर में अब क्या करेंगे जाके, पता नहीं अब क्या होगा क्या नहीं। याद रखिएगा, पास्ट में आपके इन पेनफुल मेमोरीज ने आपके अंदर इस क्लासिक अजम्पशन को जन्म दे दिया जिस साइकोलॉजी कहती है कि आपको मालूम है कि सब ठीक हो सकता है, लेकिन आपके अंदर अब एनर्जी या मोटिवेशन ही नहीं रहा। अगर सबसे पहला काम आप कुछ करना चाहते हैं तो अपने काल का भूत दिल से उतार लीजिए, दिमाग से उतार लीजिए। काल का भूत समझ गए ना, भूतकाल यानी कि समय का जो घोस्ट है, इसे ही हम पेनफुल मेमोरी कहते हैं। ये आपके लिए अनरिजोल्व्ड इशू है, अनफिनिश्ड एजेंडा है। मैं आपको एक गिफ्ट दे रहा हूं। गिफ्ट यह है कि आप अपनी कभी भी पेनफुल मेमोरीज को हटा सकते हैं और आप अपने ब्रेन को एक बार फिर नेचुरल अवस्था में ले ला सकते हैं। आपके न्यूरॉन उनसे फ्री हो जाएंगे अगले 5 मिनट में। शुरू करता हूं, जितने लोगों को करना है करिएगा, मैं तो ये कह रहा हूं सबको करिएगा। मैं आपसे ये भी नहीं पूछूंगा कि आपकी मेमोरी क्या है कन्वेंशनल साइकोलॉजी की तरह, मैं उसको नहीं पूछूंगा। हाँ, उसकी इंटेंसिटी खत्म होगी अगले 5 मिनट में। इस वक्त अगर आपके घर के लोग भी आपके पास हैं, उन्हें आप अपने साथ बैठा सकते हैं। उतनी आवाज काफी है जितनी आपके लैपटॉप से आ रही होगी, वो सुन लेंगे। तो आप बीच में टेबल पर रखकर अपने लैपटॉप को उनको भी बैठने का मौका देंगे तो अच्छा रहेगा। मेरा कंट्रीब्यूशन उनकी लाइफ में जाएगा, मुझे अच्छा लगेगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने पास्ट में जाकर किसी एक मेमोरी को याद करना जहां पर आप खुश नहीं थे। मैं बताता हूं, हो सकता है आपको डॉक्टर ने कहा आपकी भी बीमारी हो गई, उस इवेंट को हटाइएगा क्योंकि वो परमानेंटली पड़ी है। आपने कोई अफरा तफरी देखी है किसी अस्पताल में, कोविड के दौरान आपने वो डर देखा है, वो मेमोरी पड़ी हुई है। आपने कोई एक्सीडेंट देख लिया, आपको किसी ने गलत तरीके से ट्रीट किया, वो शब्द, वो चेहरा आज भी तंग करता है। किसी ने आपको गलत तरीके से छुआ, किसी ने कोई आपके साथ ब्रेकअप हुआ, कोई फेलियर हुआ, ये ऐसी मेमोरी है जो अभी आपके पास आ जाएंगी। हो सकता है बचपन की कोई हो, किसी ने आपका पीछा किया, स्टॉकिंग की, अगर कोई भी पड़ी है तो अगर आपको याद आ गई है तो ठीक है, नहीं आई तो आप कोई भी बेकार की मेमोरी ले ले। कल आपने खाना खाना कहाँ खाया था दोपहर में, और आप उसकी इंटेंसिटी को हटाना सीख लें, फिर धीरे धीरे आपको दूसरी मेमोरी भी याद आ जाएगी। चलिए शुरू करते हैं। कंधों को सीधा करें, और अगर आप गाड़ी नहीं चला रहे हैं या फिर आप किसी मशीन पर काम नहीं कर रहे हैं, करना भी नहीं चाहिए इस ड्यूरिंग मेडिटेशन, तो आप आंखें खोले रखें, वरना आंखें बंद कर लें। आंखें बंद करके शांत रूप से बैठ जाएं और मेरी बात को गौर से सुनते रहें। आपको कुछ नहीं करना, बस मुझे सुनते रहना। आपको कुछ दिखाई भी नहीं देगा, मैं आपको गाइड कर रहा हूँ। यही NLP की खास बात है कि मैं आपके सबकॉन्शियस को गाइड कर रहा हूँ कानों का प्रयोग करते हुए, आपका कंधे सीधे करते हुए, लंबा सांस लेते हुए, सांसों को नॉर्मल करते हुए, आंखों को कोमलता से बंद करते हुए। अब आप इमेजिन करें, कल्पना करें कि आपके सामने 12-15 फीट की दूरी पर एक ग्लास वॉल है, एक पार्टीशन है शीशे का, ये ट्रांसपेरेंट है। और इमेजिन करें कि इस ग्लास वॉल के परे एक टेबल रखी हुई है, वो वुडन की है कि प्लास्टिक की है, देख लो। और इमेजिन करें उसके ऊपर एक LCD या LED रखा हुआ है या टीवी रखा हुआ है, जो भी आप समझे। और इमेजिन करें कि उसका टीवी का रिमोट कंट्रोल आपके हाथ में है, राइट में या लेफ्ट में, जो भी आप यूज करते हैं। तो इमेजिनरी या काल्पनिक एक रिमोट कंट्रोल महसूस करें अपने हाथ में। इतना सा काम आपने कर लिया है। अब आप एक मेमोरी को जिसको याद किया है वो याद आ गई है, कोई भी हो। और अब आप एक बटन दबाइए कल्पना में, तो अपने अंगूठे को उंगली पर हल्का सा दबा लीजिएगा ताकि आपकी बॉडी मान ले कि हाँ ये बटन दब गया। और जैसे ही आपने बटन दबाया, इमेजिन करिए कि टीवी से आपने आपने अपने मेंटल स्क्रीन से उस मूवी को या उस इवेंट को जो डिफरेंट फ्रेम्स में है उसे आपने टीवी में भेज दिया है। उसे टीवी में देखना शुरू करें। अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो आप मेरी बात को गौर से सुनें। इमेजिन करें कि टीवी की स्क्रीन से आपने इस मेमोरी को एक रबर बैंड से बांध दिया है और 1 2 3 बटन दबाइए और इमेजिन करिए कि झटके से वो मेमोरी टीवी स्क्रीन पर अब आपको दिखाई दे रही है। आप इस मेमोरी को कल्पना में एक दर्शक के रूप में, एक स्पेक्टेटर के रूप में देख रहे हैं। देखिए इसके फ्रेम्स जरूरी नहीं कि उसी सीक्वेंस में दिखाई दें, कई बार वो फ्रेम्स दिखाई देंगे जो सबसे ज्यादा पेनफुल होते हैं, जिसमें अफरा तफरी होती है, जिसमें आपको अच्छा नहीं लग रहा। इन्हें आप दूर से देखते हुए एक बटन और दबाएं और इमेजिन करें कि आपने इस टीवी के वॉल्यूम को कम करना शुरू कर दिया। वॉल्यूम वाली लाइन को घटता हुआ देखें इसके स्क्रीन पर 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 पर लॉक कर दें। आपका टीवी पूरी तरह से लॉक हो गया।
अब आप एक काम करें, एक नया बटन दबाकर इस मेमोरी को दोबारा देखें। आवाजों को शांत कर दें। कल्पना करें कि अब पूरी तरह से वहां सन्नाटा, अटर साइलेंस हो गई है, कुछ नहीं सुन रहा है। लोगों को आप देख रहे हैं, होठ हिल रहे हैं, लेकिन कुछ सुनाई नहीं दे रहा। अगर अभी भी सुनाई दे रहा है तो इमेजिन करें कि आपने इस टीवी के स्पीकर को तोड़कर फेंक दिया है या फिर अपने कानों में कॉटन डाल लिया। कोई भी धमाका था, शोर शराबा था, किसी ने गलत बोला था, सब आवाजों को शांत करिएगा और अब ऐसा लगेगा कि सब कुछ शांत हो गया है। आपका माइंड डिलीट करना जानता है, आपके माइंड ने इसे डिलीट कर दिया। एक बटन और दबाइए, बैठे हुए कंधे सीधे रखिएगा और अब आप इमेजिन करिए कि बटन दबाने के बाद आप इस मूवी के कलर्स को चेंज कर रहे हो और डल कर रहे हो। अब आप इमेजिन करिए कि आप एक बटन दबाकर टीवी के कलर्स को डल करते जा रहे हो और आपने टीवी को ब्लैक एंड व्हाइट मोड में डाल दिया। आप ये भी इमेजिन कर सकते हैं कि आपने काले रंग का चश्मा पहन लिया है, you have put on goggles, black goggles, जिसके आर पार जो भी चीज दिखाई दे रही है वो कलरलेस है। और फिर उस इवेंट को उस टीवी स्क्रीन पर देखो, सारे सीन ब्लैक एंड व्हाइट है, कहीं कोई सीन कलरफुल है तो इमेजिन करो कि वो ब्लैक एंड व्हाइट होगा तो कैसा होगा। साउंड को जीरो रखो। अब आप तीसरा काम करें, फाइनली एक बटन और दबाएं और इमेजिन करें कि आपने उन सीन्स को रोक दिया है। फ्रीज करिए उन सीन्स को, जैसे आप जूम पर फ्रीज सीन्स को देखते हो जब फोटो वोटो खींच लेते हैं, आप स्क्रीनशॉट लेते हो जैसे, तो आपको एक सीन लेफ्ट अप, एक राइट अप, एक लेफ्ट डाउन, एक राइट डाउन, एक बीच में, और वो सीन भी दिखाई दे रहे हैं। अब आपको रुके हुए, कहीं भी रुक गए हैं वो सीन जो आपको तंग करते थे, उनमें कोई साउंड नहीं है, कोई कलर नहीं है और अब कोई मूवमेंट भी नहीं है। ये रुके हुए सीन है जो एक कोलाज की तरह दिखाई दे रहे हैं। अब आप एक बटन दबाकर इमेजिन करिए कि आपने इनके ऊपर एक काल्पनिक बारिश करना शुरू कर दी है और ये धुलते जा रहे हैं, धुलते जा रहे हैं। बारिश को बढ़ाइए और इमेजिन करिए कि बारिश की छमछम भी सुनाई दे रही है और इस बारिश ने इन सभी सीन्स को धो दिया है और ये पानी भी आपके पैरों से टच करते हुए पीछे किसी नाले नदी में चला गया है और स्क्रीन साफ बिल्कुल ब्लैंक दिखाई दे रहा है। अब एक काम करें, बारिश को जारी रखें और एक बार इमेजिन करें कि सभी सीन्स को शुरू से आखिर तक इस मेमोरी को देखें और कहीं भी इस मेमोरी में कोई भी सीन अगर अभी दिखाई दे रहा है तो उसे रोकें और धो डालें, रोकें और धो डालें, रोकें और धो डालें। शुरू से आखिर तक, आखिर से शुरू तक सभी सीन्स को पूरी तरह से धोकर ब्लैंक देखना शुरू करें कि मानो अब सब कुछ धुल गया हो, अब रील के ऊपर कुछ भी आपको नहीं दिखाई दे रहा है। एक बटन दबाकर इस इमेजिन करें कि ये टीवी उड़ता हुआ हवा में आपसे दूर जा रहा है और ये सूरज से टकराकर गायब हो गया है।
एक बटन दबाकर कल्पना करें कि गिलास वॉल हटा दी है और जहां ये टीवी था वहां पर अपने हंसते हुए चेहरे को देखें, ठहाका मारते हुए देखें। अपनी एक अच्छी मेमोरी को भी याद कर सकते हैं। उस जगह पर आपने बर्थडे मनाया था, नया साल मनाया था, दिवाली, आपने फंक्शंस मनाए थे। पीछे से कोई म्यूजिक भी सुन सकते हैं, दलेर मेहंदी का गाना सुनिएगा, हो जाएगी बल्ले बल्ले। और इससे एंजॉय करते हुए अपनी आंख खोलें, आंखें खोलिए, लुक अराउंड, चारों तरफ एक बार आंखें घुमाइए, left to right, right to left, और नॉर्मल सांस रखिए। आपने इस मेमोरी को एक छोटा सा ट्रीटमेंट दिया है, ये NLP की टेक्निक है। मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, जिन लोगों ने सचमुच में पास्ट की मेमोरी में ये किया है, और आप अपना ऑनेस्ट आंसर लिखेंगे, मुझे खुश करने के लिए नहीं लिखेंगे। मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, अगर इस मेमोरी की इंटेंसिटी पहले 10 आउट ऑफ 10 थी, तो अब रिलेटिवली 10 में से कितनी इंटेंसिटी बची है, वो नंबर आप कितना कहेंगे? 10 में से 10 बची है, 9 बची है, 8 7 5 6 0 बची है, क्या लिखना चाहेंगे? जो भी आपकी फीलिंग बता रही है। आप ये भी कह सकते हैं 10 की 10 है, चिंता मत करिएगा, मेरे पास सभी चीजों का सॉल्यूशन आपके लिए है। आप अगर 5 या 5 से कम लिख रहे हैं, कुछ लोगों ने टाइप किया है, तो ये मेमोरी आपको कभी तंग नहीं करेगी। इससे ना कोर्टिसोल निकलेगा और ना ही आपको एड्रेनालिन निकलेगा, ना ही इसकी वजह से आपकी नींद खराब होगी। और आगे बात सुनिएगा, और अगर इस मेमोरी के बाद कोई बीमारी आपको आई थी तो वो बीमारी अब आज से ही यू टर्न ले रही है। अपने लिए ताली बजाइएगा, याद रखिएगा। और अगर आपको कोई बीमारी है तो उससे पहले जाकर देखिएगा, वहां पेनफुल मेमोरी पड़ी है, इस टीवी टेक्निक से ठीक कर लीजिएगा, ये बीमारी एक हफ्ते के अंदर आपको जाती हुई नजर आएगी। और अगर माइग्रेन जैसी है, हाई ब्लड प्रेशर जैसी है, तो ये कल तक सुबह तक ही आपको नॉर्मल मिलेगा, क्योंकि आपकी बॉडी तेजी से हील करना जानती है। अगर आपका स्कोर 6, 7, 8, 9 है तो इसका मतलब यह है कि अभी कोई साउंड बाकी है या कोई कलर या कोई मूवमेंट। आप इस टेक्निक को एक बार फिर दोहराइए, उस साउंड को कम करिए, उस मूवमेंट को फ्रीज करिए, धो डालिए या फिर उस कलर को ब्लर्ड करिए। जैसे ही ऐसा कर लेंगे तो ये मेमोरी अब 5 या उससे कम आ जाएगी और ये कभी तंग नहीं करेगी। आप अपने बच्चों के साथ एक बार करके देखिएगा। आप में से कई लोग कहेंगे हमारे बच्चों को क्या प्रॉब्लम है। मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं। मैं एक बार मुंबई में अपनी वर्कशॉप देते हुए कुछ पार्टिसिपेंट ने कहा कि राम सर आप हमारे लिए भी कुछ करिए बच्चों के लिए। तो मैंने तीसरी चौथी क्लास के बच्चों से बात करी, एक क्लब में उन्हें बुलाया गया। आप यकीन नहीं करेंगे, जब उनसे कहा कि पास्ट की पेनफुल मेमोरी है तो अधिकांश बच्चों ने हाथ खड़े कर दिए। और जब मैंने ये मेमोरी करी, रिमूव करी, तो एक बच्ची मुश्किल से फोर्थ क्लास की होगी, मेरी तरफ देखती हुई आई और मुस्कुराने लगी, हक किया मुझे और कहा राम सर ऐसा लगा कि मेरे पेट पर जो बोझ रखा था वो उतर गया। This the power.
ऐसी टेक्निक मैं आपको एक नहीं बहुत सारी देता रहूंगा और मैं इसकी मास्टरी आपको कराऊंगा। ये एक पहली टेक्निक दी है मैंने, एक टेक्निक और बताई थी आपको। अब चलिए कंधे सीधे करिएगा। अब मैं झड़ी लगाता हूं आपकी टेक्निक के लिए, ताकि आपको यकीन मिल जाए कि जब आप मेरे साथ उस वर्कशॉप को करें तो आपको ये यकीन आ जाए कि हाँ, आप एक सही रोल मॉडल के साथ, I mean mentor के साथ आगे चल रहे हैं। आपका ये यकीन याद रखिएगा आपके बदलाव के लिए बेहद जरूरी है। इसीलिए मैं अपनी स्किल से आपको ये बताना चाहता हूं कि अगर आप कहीं लाइफ में रुके हैं तो आप एक बार फिर चल सकते हैं, चांस लेकर देखिएगा। एक बीमारी लाइफ से हट जाती है तो 20-30 लाख रुपए बच जाते हैं। एक इशू आपके बच्चे का मैं रिजोल्व कर दूं, उसकी लाइफ, एक आदमी की लाइफ नहीं बनती, अगली दो जनरेशन की लाइफ बनती है। चलिए एक टेक्निक और कराता हूं, और ये पैसे की टेक्निक होगी। कितने लोग हैं जो आप मनी बिलीफ को बदलना चाहते हैं? इसी मनी बिलीफ को याद रखिएगा, इन्हीं बिलीफ्स को एंथनी रॉबिन्स लाखों रुपए लेता है जब वो किसी स्पोर्ट्स पर्सन की, किसी और आदमी के बिलीफ बदलता है। पर मैं आपको ये गिफ्ट में दे रहा हूं। कंधे सीधे करिएगा, भले ही आंखें खुली रखें या आंखें बंद कर लें, मेरे सवाल का को सुनिएगा। Think of the rich people on your mental screen. कुछ लोगों को जिनको आप रिच मानते हैं उनके बारे में सोचिएगा। वो आपके शहर के लोग हो सकते हैं, वो देश के भी हो सकते हैं, दुनिया के भी हो सकते हैं। उन लोगों को अपनी मेंटल स्क्रीन पर लाइएगा। क्योंकि आप उन्हें जानते हैं तो उनकी मेंटल पिक्चर आपको अपने मेंटल स्क्रीन पर दिखाई दे रही है, उनकी पिक्चर्स आपको अपने मेंटल स्क्रीन पर दिखाई दे रही है। इन लोगों के चेहरे कैसे दिखाई दे रहे हैं, इनका कलर क्या है, इनकी ड्रेस क्या है, इनके चेहरे की चमक क्या है, ये 3 डायमेंशनल दिखाई दे रहे हैं, ये पैनोरमिक दिखाई दे रहे हैं, ये नजदीक दिखाई दे रहे हैं, इनकी क्वालिटी क्या है, इन्हें क्लोजली देखिएगा। देख लिया? हाँ जी। तो अधिकांश पिक्चर आपको बिल्कुल क्लियर दिखाई दे रही है। हाँ जी। एक सेकंड के लिए इन्हें भूल जाइएगा। अगला सवाल सुनिएगा। Now think about yourself. अब आप अपनी मेंटल स्क्रीन पर अपने बारे में सोचिएगा। जो आप आपकी इमेज आ रही है, क्या उसकी क्वालिटी क्या है? वो ब्लैक एंड व्हाइट है कि कलर्ड है, कलर्ड है, डिम है कि छोटे हैं कि बड़े हैं, वो किस साइज की दिखाई दे रही है, 3 डायमेंशनल है कि 2 डायमेंशनल है, मूवी है कि स्टिल फोटोग्राफ है। और अगला एक सवाल सुनिएगा, बस यही सवाल इस टेक्निक का की है और इसे आप ठीक कर लेंगे आप। एक मिनट में आपका बिलीफ बदल रहा हूं मैं, एक मिनट में।
अगला सवाल यह है फ्रेंड्स कि वो जो लोग हैं जिनको रिच आदमी आपने माना हुआ है और आप हैं, इन दोनों को एक साथ लाइए। क्या इन दोनों इमेजेस में जो आपकी इमेज है और बाकी लोगों की इमेज है, इनको हम दो इमेज कहेंगे ना, एक आपकी है और बाकी रिच आदमी की इमेज है, क्या इन दोनों इमेजेस में कोई फर्क, अंतर आपको नजर आ रहा है? और अधिकांश लोग कहेंगे हाँ, जो रिच आदमी है उसकी पिक्चर बड़ी है, सामने है, कंसिस्टेंटली दिखाई दे रही है, उसके लिए आवाज फीलिंग भी है कि ये रिच आदमी है। और जो मैं अपनी पिक्चर है कहीं पीछे है या इनकंसिस्टेंट है या छोटी है या ब्लर्ड है या आ ही नहीं रही है। अधिकांश लोगों को तो आती नहीं अपनी पिक्चर। तो इसका मतलब फर्क आ गया। हाँ, अगला सवाल सुनिएगा या स्टेटमेंट सुनिएगा। इसका अर्थ यह हुआ कि आप अपने सबकॉन्शियस में ही, यानी कि आपके न्यूरॉन ने, आपके सबकॉन्शियस ने आपको उस जगह पर नहीं रखा है जहां पर आप ही के सबकॉन्शियस ने रिच लोगों को रखा हुआ है। और चूंकि आपके सबकॉन्शियस ने आपकी इनर सेल्फ इमेज को रिच लोगों के बीच में नहीं रखा है, यही कारण है कि आपको वो अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी। मिल भी गए तो उस दिन डर बैठ जाएगा, उस अपॉर्चुनिटी पे आगे बढ़ने के लिए मन नहीं करेगा, छोड़ो यार कुछ और कर लेंगे, ये रोज कहते रहेंगे। आपके मोटिवेशन के लिए स्पीकर्स की जरूरत पड़ेगी, जबकि मोटिवेशन तो आपके अंदर था। फिर मैं क्या करूं, आपका सवाल होगा और बेचैनी से इस सवाल का जवाब आप मुझसे पूछना चाह रहे होंगे। चिंता ना करें, बस एक काम कर लें, आज रात को 30, 40, 50 बार, अगर मेरे पास समय होता तो मैं कर देता, लेकिन मैं बता देता हूं, ये सीक्रेट मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। अब आप एक काम करें, इमेजिन करें कि वो जो लोग हैं, जो रिच लोग हैं, उन पिक्चर्स को आप देखें और अब धीरे धीरे इमेजिन करें कि उनमें, उनके बीच में आप एक स्पेस क्रिएट कर रहे हैं, कंफर्टेबल स्पेस क्रिएट करिए अपनी इमेजिनेशन के द्वारा। और यहाँ पर आप अपनी इमेज को लेकर आइए और इस इमेज को भी बिल्कुल वही क्वालिटी दीजिए जो बाकी लोगों की है। उसी तरह के उनके चेहरे के कलर्स हो जो बाकी लोगों के हैं, आपके चेहरे के भी उसी तरह के उसके चेहरे पर ग्लो हो जो बाकी लोगों के, उसी तरह की स्माइल हो आपके चेहरे पर, आपकी इमेज के चेहरे पर, जैसी बाकी लोगों के। और इसे बार बार करिएगा, बार बार करिएगा, और एक टाइम आएगा कि जैसे ही आप अपने बारे में सोचेंगे तो you will find among those people who are rich. और याद रखिएगा, आपका अगला सेंटेंस ये नहीं आएगा कि मैं रिच आदमी बनूंगा, आपके अंदर से एक आवाज आएगी, I am one of the rich people, I am one person, I am the person who is in the middle of the group of the rich people. याद रखिएगा, आपकी पहचान बनाने में सिर्फ मुझे 1 मिनट लगी है, इसे आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा। यही काम मैं आपके बच्चों के साथ भी कर सकता हूं अगर आप मेरी वर्कशॉप को करेंगे, कि उनके दिमाग के अंदर एक नई सेल्फ इमेज दे दूं ताकि वो टॉपर के रूप में अपने आप को देखें। अगर आपका बच्चा टॉपर नहीं है तो निश्चित रूप से वो भीड़ में अपने आप को पाता है।
लेकिन अगर मैं उसे टॉपर की जगह प्लेस कर दूं तो उसके अंदर, माइंड के अंदर मैं बदलाव कर दूंगा। बाहर तो सब थॉट, I mean अंदर के थॉट को ही तो हम बाहर एक्सप्रेस करते हैं। जिस मकान में आप बैठे हैं, पहले इसका थॉट अंदर बना था तभी तो ये बाहर बना है। तो पहले अंदर चेंज करिए ना, एनएलपी यही करेगी। मैं अब तक दो टेक्निक बता चुका हूं, तीसरी टेक्निक को मैं बताता हूं। किसी भी रिच आदमी को आप मॉडल कैसे करें, एक सिंपल सी एक्सरसाइज करिएगा जो मैं अभी आपके साथ शेयर कर रहा हूं। उसके बाद रिच लोगों का बिलीफ और फिर डिड्रो टेक्निक जिससे मैंने 40 लाख रुपए कमाए, उसे मैं थोड़ा लेट बताऊंगा। उससे पहले मैं अपने प्रोग्राम के बारे में बताऊंगा, इसलिए आपका जुड़ा रहना जरूरी है, क्योंकि वो टेक्निक अगर आपको चाहिए तो कैजुअली नहीं दूंगा। कैजुअली प्राप्त की हुई चीज बहुत महंगी पड़ जाती है कई बार, ठीक है ना। तो अब मैं आपको बता रहा हूं कि किसी भी रिच आदमी की अगर आपको मॉडलिंग करनी है, और रिच की क्या, अगर आप राइटर बनना चाहते हैं, किसी भी राइटर की आप मॉडलिंग करिए। एक ट्रेनर बनना चाहते हैं तो उन खूबसूरत ट्रेनर को आप मॉडल कर सकते हैं। अगर आप एक बिजनेस पर्सन हैं तो आप किसी भी बिजनेस पर्सन को जो सक्सेसफुल है उसे मॉडल कर सकते हैं। और अनकॉन्शियस मॉडलिंग सिखा रहा हूं क्योंकि हो सकता है उस आदमी से बात करने का मौका ना मिले, तो आप एकलव्य की तरह अपना काम कर सकते हैं। और अच्छी बात यह रहेगी कि यहाँ तो अंगूठा भी बलिदान नहीं करना पड़ेगा। चलिए मैं बताता हूँ। कंधे सीधे करिए। कंधे सीधे करने के बाद इमेजिन करें कि आप अपने होम थिएटर में बैठे हैं, खूबसूरत सा होम थिएटर देखिए, बढ़िया सा सोफे पर बैठे हो, अपने सामने एक स्क्रीन देखिए, और अब आप इमेजिन करिए कि स्क्रीन के ऊपर आपको पहला कैरेक्टर दिखाई दे रहा है जिसको आप मॉडल करना चाहते हैं। मान लेते हैं वो ट्रेनर है या राइटर है, कुछ भी आप मानिए, जिसको आप वैसे ही बनना चाहते हैं। पहले सीन में देखिए कि उसका पहला सीन क्या है, how he starts the activity. किसी एक्टिविटी को वो जिसमें वो सफल हो रहा है कैसे करता है, आपकी एक पिक्चर बननी शुरू होगी। उस एक्टिविटी की एक एक डिटेल देखिएगा। ये पहला सीन आपका तैयार हो गया। अगला सीन देखिएगा, उस एक्टिविटी में वो पीक पर कैसे जाता है। He is enjoying that activity, he is producing the result. ये दूसरा सीन आ गया। पहला क्या था? स्टार्टिंग। दूसरा क्या है? Going to the peak. Third करिएगा, अचीविंग the end successfully. अब उसने वो काम पूरा कर दिया है। उस समय उसका क्या भाव है, किस तरह से वो सांस ले रहा है, कैसे वो कह रहा है wow I have done it, ठीक है ना, और किस तरह से लास्ट में वो रिवार्ड प्राप्त कर रहा है। हर चीज का रिवार्ड आता है ना लाइफ में, तो कैसे वो रिवार्ड्स भी ले रहा है। फिर आप एक बार पहले सीन पर आइए, कैसे वो एक्टिविटी शुरू कर रहा है। यहां से धीरे धीरे अब आपकी पहली पिक्चर बनेगी, टूटी फूटी बनेगी शुरू में, चिंता मत करिएगा।
मान लेते हैं आप राइटर को देख रहे हैं तो कैसे वो टेबल पर बैठता है, कैसे वो पेन उठाता है, कैसे वो सांस लेता है, कैसे वो थॉट क्रिएट कर रहा है, कैसे वो लिख रहा है। दूसरा, कैसे वो उस किताब को पूरा करता जा रहा है, फाइनल करता जा रहा है, कैसे कैसे वो किताब को पूरा करके पब्लिशर को दे रहा है, कैसे लास्ट रिवार्ड ले रहा है, क्या उसकी किताब प्रमोट हो रही है और उसको अवार्ड मिल रहे हैं, तालियां बज रही हैं। इस एक्टिविटी को आप अपनी तरह से 5, 7, 10, 15 बार करेंगे बैठे हुए दूर से। मानो आप इसके फिल्म डायरेक्टर हो तो एक फिल्म बनाएंगे, मेंटल मूवी, और उसके बाद जब ये मेंटल मूवी तैयार हो जाए तो पहले सीन में इसे रोकेंगे और अब आप इमेजिन करें कि यहां से खड़े होकर आप धीरे धीरे चलते हुए पहले सीन में जा रहे हैं, आप स्क्रीन तक जा रहे हैं और इमेजिन करें कि पहले सीन में इंटीग्रेट हो गए हैं। उस सीन में अब आप उस आदमी को नहीं देख रहे हैं, आप स्वयं को देख रहे हैं। आप वही एक्टिविटी करिए जैसे वो उस आदमी को करते हुए देख रहे थे। क्योंकि आप इसे 15 बार देख चुके थे तो एक एक सीन याद है। तो अब आप इमेजिन करिए कि आप भी वही करते जा रहे हैं। पहले सीन को पूरा करके अब दूसरा सीन करिए, तीसरा करिए और चौथे में रिवार्ड लीजिए। फिर पहले को करिए एक्टिंग शुरू, फिर पीक पर ले जाइए, एंड करिए, रिवार्ड लीजिए। शुरू करिए, पीक पर ले जाइए, क्लाइमैक्स पर करिए, एंड करिए उस एक्टिविटी को और रिवार्ड लीजिएगा। इसे 30, 40, 50 बार करेंगे, आपका मोटिवेशन ही नहीं बढ़ेगा बल्कि आपको वही रिजल्ट मिलेगा। आप किसी भी तरह से किसी की भी इस तरह से मॉडलिंग कर सकते हैं। इसे हम अनकॉन्शियस या सबकॉन्शियस मॉडलिंग कहते हैं। ये आपके अंदर इनिशिएटिव, पहल, कॉन्फिडेंस और बिलीफ को पैदा करेगा। ये रही मेरी दूसरी टेक्निक। पर मैंने आपको एक और बताया था कि अगर मैं आपको सक्सेसफुल लोगों के बिलीफ ही दे दूं तो कैसा रहेगा, और अगर मैं उन बिलीफ को आपको दे दूं और मैं उनसे आपसे कहूं कि इनको आप लागू करना शुरू कर दें जो भी आप कर रहे हैं, तो आप कहेंगे कि स्वामी रामदेव के बिलीफ के लिए मुझे योगा सीखना पड़ेगा। नहीं भाई, आप हो सकता है एक ट्रेनर हो, हो सकता है आप एक प्रोडक्ट बनाते हो, हो सकता है आप मल्टी लेवल मार्केटिंग में अपनी प्लान को प्रमोट कर रहे हो, हो सकता है आप अपनी फ्रेंचाइजी बेचना चाहते हो, हो सकता है आपके पास कोई आइडिया हो, हो सकता है आप अपनी किताब लिख चुके हो जिसे आप बेचना चाहते हो डिजिटल वर्ल्ड में, तो रामदेव वहां काम करेगा। यस, ये भी हो सकता है कि आप धोनी के बिलीफ से आप काम चला लें, फिर अमिताभ बच्चन या फिर नवाजुद्दीन सिद्दीकी, ये चारों लोग अपने अपने फील्ड में ही बेहतर लेवल पर गए हैं। ऐसे मैं और 10 लोग ले सकता हूं आपके साथ जब मैं ट्रेनिंग में हूंगा। चलिए शुरू करता हूं। आप रामदेव के किस बिलीफ को मानते हैं कि उसने एक छोटा सा काम पकड़ा, इस नाक से सांस लो, इसे छोड़ो, और वो लाखों करोड़ों की कंपनी उन्होंने तैयार कर दी, वो भी 12-15 सालों में।
ये कोई ना कोई मैजिक तो हुआ होगा ना। याद रखिएगा, ये मैजिक हुआ है उनके बिलीफ का, एक बिलीफ का। आप कहेंगे कि वो बिलीफ क्या है, फिर मैं बताऊं, लिख लीजिएगा इसको, और ये बहुत ही खास है। और इस बिलीफ को जब भी आप पकड़ लेंगे, आप किसी भी जगह अपने प्रोडक्ट को बिकता हुआ देखेंगे, अपनी ट्रेनिंग को बिकती हुई देखेंगे। कुछ भी आप करना चाहते हैं, लोग आपके पीछे चल पड़ेंगे। जरूरी नहीं कि आप पढ़े लिखे हो। कौन सा बिलीफ है, लिख लीजिएगा इसको। रामदेव का सबसे इंपॉर्टेंट बिलीफ है, वो है be loud and be consistent. जो भी आप बोले लाउडली बोले, लाउड का मतलब यकीन के साथ बोले, एंड बी कंसिस्टेंट और रेगुलरली बोलें। ये काम करने से आप ठीक हो जाएंगे, ये सांस लेने से आप ठीक हो जाएंगे। उसने इसे पूरे लाउडली बोला है और लगातार बोला है। जब भी आप अपने प्रोडक्ट को, अपनी प्लान को, अपने आइडिया को, अपनी किताब को, अपनी ट्रेनिंग को, जो भी आपके पास बेचने के, अपनी क्वालिफिकेशन को, अपने सीवी को, अपनी स्किल को लाउडली और कंसिस्टेंटली लोगों को बताएंगे, आपके यही रिजल्ट आएंगे कि आप एस्टेब्लिश होना शुरू हो जाएंगे। अगर इस बिलीफ में दम है तो एक बार यस या वाव जरूर लिखें, लेकिन अभी नहीं लिखेंगे चलेगा, क्योंकि अब मैं दूसरा बिलीफ दे रहा हूं अमिताभ बच्चन का। मुझे भी मौका मिला है पेंडेमिक से पहले रहने का उनके ही बिल्कुल पड़ोस में, और मैं घूमते हुए जब बीच से कई बार उनके घर के आसपास से निकलता था तो मैं देखता था कि लोग शाम को खड़े हैं उनका दर्शन करने के लिए, और मैं देखता था कि वो जो लोग खड़े हैं वो कई बार 20 साल, 22 साल, 25 साल के लड़के लड़कियां खड़े हैं, और किस आदमी के इंतजार कर रहे हैं जो 80 साल का है। और वहां से मैंने एक बिलीफ उठाया है, और ये बिलीफ मैंने इसको मॉडल भी कर लिया है। और बिलीफ ये है फ्रेंड्स कि आप 80 साल की उम्र में भी जवान दिलों के राजकुमार बन सकते हैं। और अगर आप ये कह रहे हैं मैं 55 का हो गया हूं, मैं 50 का हो गया हूं, मैं 60-70 का हो गया हूं, अभी तो आप जवान हैं, अमिताभ से तो आप यंगर हैं। कितना बड़ा बिलीफ आप ले सकते हैं अपनी हेल्थ के लिए और अपनी खुशी के लिए। तीसरा बिलीफ मैं देता हूं महेंद्र सिंह धोनी का, और इस बिलीफ ने हमेशा मुझे एक नई शक्ति दी है। और वो बिलीफ ये है, महेंद्र सिंह धोनी से मैंने एक बिलीफ लिया है, आप भी ले लीजिएगा, अपने बच्चों को भी दीजिएगा, वो कभी हारेंगे नहीं। महेंद्र सिंह धोनी के तो फैन है, लेकिन बिलीफ के फैन नहीं है। बिलीफ क्योंकि बताया नहीं किसी मेंटोर ने, और ना ही हमने और आपने पेरेंटिंग में बताया, यही तो पेरेंटिंग है। बिलीफ लीजिएगा महेंद्र सिंह धोनी का, उसका बिलीफ है You can win the match even in the last over और even on the last ball. आप किसी भी मैच को लास्ट ओवर में जीत सकते हैं और लास्ट बॉल पर भी। आप भी जीवन में सफल हो सकते हैं लास्ट ओवर में। ये महेंद्र सिंह का बिलीफ आप मॉडल कर लीजिएगा। उसी तरीके से उसके अंदर जाकर उसको, उस बिलीफ को एक्सेप्ट कर लीजिएगा। और मैंने एक और एक्टर का नाम लिया है जो एक बहुत मॉडेस्ट सी बैकग्राउंड, एक गांव से आया है और एक बड़े मुकाम पर पहुंचा है, नवाजुद्दीन सिद्दीकी। उसका बिलीफ पता है क्या है? Your past is not your future. आपका जो भूतकाल है वो कभी भी डिटरमिन नहीं करता आपके फ्यूचर को। आपका पास्ट कुछ भी रहा हो, आप अपने फ्यूचर को कभी भी बेहतर बना सकते हैं। ये चार बिलीफ आपको कम से कम अगर इन्हें आप फॉलो करने लगे तो आपकी दो जनरेशन पर इंपैक्ट डालेगा। और जैसा मैंने डिड्रो टेक्निक की बात करी थी उसे मैं लास्ट में लूंगा, क्वेश्चन आंसर से पहले। आगे बढ़ते हैं। यहां तक मैंने आपके साथ आज आपको कुछ चीजें दी हैं। यहां तक की जर्नी को आप कैसा बोलेंगे? एक वर्ड अगर लिखना चाहें तो वो क्या होगा? Good, better, best, wow, बिंदास, whatever you want to write, write it, I would like to read it. और अब मैं उन लोगों के लिए कुछ इंफॉर्मेशन लेके आया हूं जो और आगे बढ़ना चाहते हैं, जो चाहते हैं कि हाँ ये टेक्निक सचमुच में काम करेगी और कम से कम मेरे परिवार के एक आदमी को भी काम कर गई तो काफी है। एक टेक्निक मुझे मिली थी कि माइग्रेन को कैसे हटाऊं माइंड से, और वो वही टेक्निक थी जो मैंने आपको कराई है। मेरा माइग्रेन भी हट गया, मुझे एसिडिटी भी नहीं हुई 27 सालों से, मेरे पैरों में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, जबकि मुझे डॉक्टर ने कहा था तुम खड़े नहीं हो पाओगे। मेरे बाल भी गिरने बंद हो गए। ये सब नेचुरल है एट the age of 63। यही आपके साथ हो सकता है, लेकिन कैसे, अब मैं आपके साथ आगे लेकर चलता हूं। हाँ, करियर की बात कर लेते हैं। अगर आप एनएलपी में करियर बनाना चाहते हैं तो आपके कुछ एक एरियाज हैं जिनको हम निश कहते हैं। आप NLP for students, NLP for teachers, NLP for parents easily कर सकते हैं, बड़ा मार्केट है। NLP for couples, NLP for broken hearts, NLP for would be girls, would be wife, जो लड़कियां हैं जिनको डर होता है मैरिज का, उनके लिए आप काउंसलिंग कर सकते हैं। NLP for businessman, NLP for entrepreneurs, NLP for goal mastery, आप इनके बिजनेस एनएलपी कोच बन सकते हैं। NLP for depression, NLP for panic attack, NLP for narcissistic behaviour, NLP for Auto immune disease, NLP for psychosomatic disease, आप इनके काउंसलर बन सकते हैं। NLP for bad habits, NLP for addiction, NLP for OCD, ये आपकी काउंसलिंग के पैटर्न बहुत सारे एरिया बन सकते हैं। कहने का मतलब है, और ये सारे भी बन सकते हैं मेरी तरह से। अगर आप चाहें तो आप ह्यूमन स्किल को सीखिए, और याद रखिएगा अगर आप ट्रेनर हैं और या फिर बनना चाहते हैं, ट्रेनिंग वही चलेगी जिसके द्वारा आप लोगों के रियल इश्यूज को रिजोल्व कर दें। और ये रियल इशू को रिजोल्व करने के लिए लोगों को साइंटिफिक न्यूरोसाइंस चाहिए, बातें नहीं। वो NLP और न्यूरोप्लास्टिसिटी कर रही होगी। दोनों टेक्निक को मैं आपके साथ शेयर करूंगा। कहाँ करूंगा? जिंदगी में याद रखिएगा, आगे बढ़ने से पहले दो तरह के लोग होते हैं फ्रेंड्स। एक वो कि जैसे लाइफ चल रही है चलने दो, यानी कि आप उस तरह से है कि टूटे हुए पत्ते की तरह जिधर हवा चली उधर चले जाएंगे, या फिर फंसी हुई नदी, नदी में फंसी हुई एक नाव है, जिधर नदी ले जाएगी चले जाएंगे। तो ये लाइफ नहीं है, ये तो एक पैरालिटिक थॉट है और इससे कभी भी आप खुशियों को नहीं एंजॉय करेंगे। ये एक लूजर का स्क्रिप्ट है। और आपने अगर इतनी देर तक सुना है तो मैं निश्चित रूप से कह सकता हूं, अगर आपके पास बदलने की ऑप्शन है और बदलने का टूल है और बदलने के लिए एक मेंटोर तैयार है, तो फिर आप ये लूजर स्क्रिप्ट छोड़ दीजिएगा। जीवन में याद रखिएगा, दो लाइन आपके जीवन को बदल सकती हैं, और वो लाइन है कि if you try you risk for failure and if you don't you ensure your failure. Hindi में इसका मतलब है कि जब आप एक कोशिश करते हैं तो ज्यादा ज्यादा आपके पास असफल होने का रिस्क होता है, लेकिन अगर आप कोशिश ही नहीं करते असफलता पक्की कर लेते हैं। कोशिश करिएगा कि मुझे अब लूजर स्क्रिप्ट नहीं जीनी है, मुझे अपने परिवार को बेहतर जीवन जीना है, और वो बगैर मेंटोर के बात नहीं बनेगी, बगैर टेक्निक के बात नहीं बनेगी। फॉर्मल एजुकेशन एक समय तक ही आपका साथ देगी, उसके बाद लाइफ एजुकेशन चाहिए। और दूसरा तरीका यह है कि हाँ, मैंने डिसाइड कर लिया है कि मैं अपनी लाइफ को डिजाइन करूंगा दोबारा, इसमें एक नया करंट फूंकूंगा और मैं विनर की स्क्रिप्ट को फॉलो करूंगा। अगर आप ए पर खड़े हैं तो आप इसी वक्त इस वेबिनार को छोड़ सकते हैं, बाकी नाइट को, बाकी टाइम को, बाकी दिन को, बाकी समय को एंजॉय कर सकते हैं। अगर आप बी कैटेगरी में आते हैं कि मैं आपके लिए क्या लेकर आया हूं, तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। वैसे मैं एक बात बताऊं, आप जाएं या रुकें, आपके अंदर एक कॉल हमेशा आती है और वो कॉल यही आती है, let us grow, आगे बढ़ो, सफल हो, धन कमाओ, बेहतर लाइफ जियो, कभी भी क्विट ना करो। याद रखिएगा, आपके बॉडी के और माइंड की जो इननेट इंटेलिजेंस है वो हमेशा एक सर्वाइवल के परे जाना चाहती है। अगर आप भी मानते हैं तो जुड़िएगा।
और मैं आपके लिए सबसे पहले, अगर आप अभी भी जुड़े हैं तो मैं आपको बधाई देता हूं और मैं आपको ऑफर करता हूं कि मैं एक प्रोग्राम लेकर आया हूं जिसके द्वारा मैंने 10,000 से अधिक लोगों को सर्टिफाई किया है, ट्रांसफॉर्म किया है। इसका नाम है NLP subconscious reimprinting master practitioner cum coach programme. ये मेरा 38 घंटे का कंप्रहेंसिव ऑनलाइन लेकिन लाइव प्रोग्राम है। ये रिकॉर्डेड नहीं है, लाइव होगा जैसे मैं इस वक्त आपके साथ बोल रहा हूं। ये 14 दिनों में कंप्लीट होगा और ये 14 दिन होंगे जुलाई 8 से जुलाई 21। जुलाई 8 यानी कि जो आने वाली 8 तारीख है से लेकर 21 तारीख तक ये 14 दिन आपको डेडिकेट करने होंगे। वीक डेज में ये टाइम रात को 8:30 से 10:30 रहेगा ताकि आप दिन भर अपना काम पूरा करें। संडे को ये टाइम सुबह 9 बजे से शाम को 6 बजे तक होगा, करीब 6 घंटे 2-3 ब्रेक के साथ। लंच ब्रेक्स होंगे, टी ब्रेक्स होंगे और इस तरह से ये जर्नी पूरी होगी। पूरी तरह से ये ट्रेनिंग मैं दे रहा हूँ। इसका जो लैंग्वेज है वो हिंदी और सिंपल इंग्लिश होगी। 15 साल से अगर बड़े हैं आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। बाद की उम्र कुछ नहीं है, जितने भी आपकी एज है। इससे बेनिफिट क्या मिलेंगे आपको, ये कुछ बेनिफिट्स हैं। आप अपनी मेंटल स्टेट को बेहतर करना सीखेंगे, सबकॉन्शियस के आर्ट सीखेंगे, आप अपने अंदर हीलिंग के जीन को डेवलप करेंगे, बायोलॉजी ऑफ बिलीफ पढ़िएगा। आप कभी भी अपनी जीन और डीएनए को साइकोलॉजिकली बदल सकते हैं। एपिजेनेटिक्स पढ़िएगा, I will prove it. मैं आपको गोल मास्टरी सिखाऊंगा, चाहे आपका आईआईटी में जाने का गोल है या करोड़ों रुपए कमाने का गोल है, रिश्ता बचाने का गोल है या खुद की बेहतर सेहत करने का। मैं आपको फ्रेंडलीनेस सिखाऊंगा कि मुंह खोले बगैर ही लोगों को आप इंप्रेस कर लें। मैं आपकी लाइफ के पर्पज को ढूंढना सिखाऊंगा। और हाँ, अगर आपके पास बेकार के ट्रिगर हैं पैनिक में जाने के, मैं उन ट्रिगर्स को कोलैप्स करूंगा। इतना ही नहीं, मैं आपके माइंड के डिस्ट्रक्टिव पैटर्न को ढूंढना सिखाऊंगा और इसी वर्कशॉप में हटाना सिखाऊंगा। इतना ही नहीं, मैं आपकी रिलेशनशिप को एक एनएलपी टेक्निक से बेहतर करना सिखाऊंगा, इसलिए पति पत्नी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके अंदर अगर बटे हुए बैठे हुए हैं, ये करूं या ना करूं, इस कंफ्लिक्ट को दूर करूंगा, निगेटिव थॉट खत्म हो जाएंगे। किसी भी सक्सेसफुल आदमी की मॉडलिंग करना सिखाऊंगा और वो लैंग्वेज सिखाऊंगा जिससे आप उस बच्चे को जवाब देते जो ये कह रहा था I can't learn mathematics.
क्या देना था जवाब? इसे हम हिप्नोटिक लैंग्वेज और मेटा मॉडल कहते हैं। 12वें और 13वें नंबर पर ये दोनों चैप्टर लैंग्वेज के हैं, और 14वें नंबर पर आप समझेंगे जो भी लोग कुछ कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं। क्यों एक आदमी सिगरेट छोड़ता है, क्यों एक पीना शुरू करता है, एक आदमी रिलेशनशिप में जा रहा है, एक बाहर आ रहा है। जो भी आप कुछ भी आप भी कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं, आपके माइंड के पैटर्न आपको खोलकर बताऊंगा। और इसके बाद मैं बताऊंगा कि अगर आप विजुअल किस्म के आदमी हैं तो आपकी सोच क्या है, आप कैसे बोलते हैं, आपके सांस कैसे चलते हैं। अगर आप एक ऑडिटरी किस्म के आदमी हैं तो आप विजुअल आदमी के साथ कैसे लड़ेंगे, और अगर आप काइनेस्थेटिक किस्म के आदमी हैं तो आप विजुअल आदमी के साथ आपकी शिकायतें क्या हैं, आपकी लड़ाइयाँ क्या होंगी। आप एक विजुअल स्टूडेंट हैं तो आप किस तरह से गड़बड़ करेंगे, और अगर आप ऑडिटरी स्टूडेंट हैं तो कैसे डिसलेक्सिया के परेशान पेशेंट बन जाएंगे। अगर आप एक काइनेस्थेटिक बॉस हैं तो किस तरह से तंग करेंगे लोगों को। अगर आप एक हस्बैंड वाइफ में हस्बैंड विजुअल है या वाइफ विजुअल है और एक काइनेस्थेटिक है तो ये रिश्ता कितने मुसीबतों से गुजर रहा होगा, इसको कैसे ठीक करें, ये सब कुछ मैं बता रहा हूँ। आपके माइंड के अंदर सिंबल्स डालूंगा, प्रतीक डालूंगा पैसे के, सेहत के, रिश्तों के, और मैं आपके मेंटल बर्डन को खत्म करूंगा जो बोझ आया हुआ है। आपका सवाल होगा और क्या? इसी दौरान मैं एलर्जी को ठीक करना एनएलपी से सिखाऊंगा। चाइल्डहुड के अब्यूज आपके पास है, पास्ट के कोई हादसे पड़े हैं, एंग्जाइटी चल रही है, आपके पास सुसाइडल थॉट है, कोई ग्रीफ है, depression, addiction, phobia of water, lift, snake, lizard, cockroach, animals, कोई भी फोबिया है, अंधेरे का डर है, एयर फ्लाइट का डर है, पब्लिक स्पीकिंग का डर है, किसी का प्यार खोने का डर है, ये फोबिया रिमूव करूंगा। इम्यूनिटी को मैं गाइड करूंगा कि वो अटैक ना करे आपकी बॉडी पर, यही करोड़ों रुपए बचा सकती है। सवाल ये है, और इसके साथ मैं पर्सनल इश्यू लूंगा। आपका सवाल होगा कि आप क्या हमें पर्सनल समय देंगे? मेरा जवाब होगा हाँ, रात को हम पढ़ेंगे और दिन पूरे दिन मैं आपके लिए फ्री रहूंगा 1-on-1 session देने के लिए, जिसमें आप किसी के सामने अपने इश्यू को नहीं बताएंगे, सिर्फ मेरे साथ डिस्कस करेंगे। इन 14 दिनों में कितनी बार आप मिल सकते हैं? रोज। उसके बाद मेरा नंबर आपके पास होगा, लाइफ लॉन्ग हैंड होल्डिंग मैं दूंगा। इसके अलावा आपको, अगर आप मेरे साथ जुड़ते हैं इस प्रोग्राम में, तो मैं लाइक माइंडेड लोगों के साथ आपको Facebook ग्रुप में जोड़ूंगा, व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ूंगा, सर्टिफाई भी करूंगा, ताकि आप इस सर्टिफिकेशन के द्वारा अपनी कोर्स शुरू कर जाएंगे। इतना ही नहीं, मैं आपकी हैंड होल्डिंग भी रखूंगा, और आप जब भी free workshop paid workshop करें, तो अगर आप इस वर्कशॉप में रजिस्टर कर चुके हैं तो वो किसी भी होटल में हो रही वर्कशॉप आपके लिए फ्री होगी। यानी कि एक ही जगह पर आप दो जगह पैसे दे, जगह कर रहे होंगे। इस वर्कशॉप में रजिस्टर करिए तो इस वर्कशॉप को भी लीजिए, और हो सकता है कि 3 महीने बाद आपके शहर में ही हो रही हो, दिल्ली, हैदराबाद, मुंबई, पुणे, सूरत, अहमदाबाद और सूरत, बेंगलोर, यहाँ पर ये होती है। अभी जब खुल जाएगा पूरी तरह से तो हम इसे करेंगे। तो जहां पर भी आप हैं वहां पर आ सकते हैं, अपनी वर्कशॉप कर सकते हैं, वो आपके लिए बोनस होगी। तो क्या उसमें ये फीस नहीं देनी होगी? जी नहीं, वहां पर सिर्फ आपको थोड़ा एडमिन और जो होटल के चार्जेस है वो देने होंगे, और दूसरी बार में आपको रिपीट फ्री में मिल जाएगा। ये बोनसेस हैं कि आपको बेसिक एडवांस NLP मिलेगी, मास्टर प्रैक्टिशनर NLP मिलेगी, वेलनेस रीइम्प्रिंटिंग का लिंक, I mean पूरा का पूरा कोर्स मिलेगा 2 दिन का, आपको माइंडफुल टेक्निक्स मिलेंगी मेरी आवाज में, डिजिटल मार्केटिंग का पूरा कोर्स मिलेगा, कैसे मोनेटाइज करें अपनी स्किल्स को, पैसा कैसे कमाएं इन NLP technique से ये मिलेगा, काउंसलिंग कैसे करें इसका मिलेगा, गोल सेटिंग करें कैसे इसको मिलेगा, और NLP volt यानी कि आप कोई भी सवाल पूछें आपको वहां पर आंसर मिलेगा। अगर आप इस पूरे के पूरे प्रोग्राम को देखें तो ये 1,54,672 है। इतने चीजें आपको मिल रही होगी इस प्रोग्राम के साथ। लेकिन आज ये मैं आपको कितने का दूंगा, आपको क्यों लेना चाहिए, लेकिन इससे पहले कई लोग इंतजार कर रहे होंगे सब वो डिड्रो टेक्निक जिससे आपने अपने उन रुके हुए स्टक कामों को पूरा कर लिया और इस तरह से लॉ ऑफ अट्रैक्शन कर लिया कि आपको आइडिया भी आ गया नया किताब का, किताब भी पूरी कर दी, उन्हीं 45 दिनों में आपने लॉन्च भी कर दिया कोर्स और रजिस्ट्रेशन भी हो गई। तो याद रखिएगा, ये डेनिस डिड्रो नाम का एक आदमी था और वहीं से ये टेक्निक शुरू हुई है। उसने अपनी लाइफ में कुछ किया था, कभी गूगल पर पढ़ लीजिएगा, और वहां से एक पैटर्न बना के उसने एक के बाद एक काम करना शुरू कर दिया और उसको पता नहीं चला कि कैसे हो गया। जबकि हम नया काम करने में कई बार सोचते हैं और हमें मोटिवेशन नहीं मिलता। कंधे सीधे करेंगे और उसके बाद अगर आप मेरे साथ जुड़ेंगे, मैं आपके सवालों के जवाब के लिए अब रुकूंगा। रजिस्ट्रेशन अब खुलने वाले हैं, लेकिन डेनिस डिड्रो टेक्निक का मैं बेसिक बता देता हूं। याद रखिएगा, हमारा माइंड किसी भी काम को तभी शुरू करता है जब उसे उस काम को करने के लिए एक विशेष प्रकार का जोन मिलता है। यह जोन डिवाइन होता है, यह जोन पूरी तरह से एनहेंस्ड स्टेट में ले जाता है। यह जोन एवरेज आदमी का जोन नहीं होता, यद्यपि एवरेज आदमी इस जोन को प्राप्त कर सकता है। जब तक ये जोन नहीं मिलता तब तक आप उसे नए काम को नई क्रिएटिविटी और फ्लो के साथ पूरा नहीं कर पाते। इस सीक्रेट को मैंने इसी टेक्निक से सीखा। ये टेक्निक ये है कि जब भी आप किसी नए काम को शुरू करें तो पहले उस काम के बारे में ना सोचें, बल्कि आप अपने मानसिक दशा में जाएं, यानी कि आप उस काम के बारे में सोचें जिसमें आप बेहद आनंद लेते हैं, जिसमें आपका माइंड पूरी तरह से खो जाता है काम करने के लिए।
जिसमें आपको पता ही नहीं चलता है कि आप किस तरह से समय को बिता गए। चाहे आप जिम जा रहे हो या किताब लिख रहे हो, चाहे आप किसी और एक्टिविटी को कर रहे हो, ऐसे चाहे आप खाना बना रहे हो अगर आप एक हाउस वाइफ हैं, चाहे आप प्रैक्टिस कर रहे हो योगा की, कुछ भी आप कर रहे हो, कोई एक्टिविटी अपनी लाइफ में ऐसी है आपके पास जिसमें आप पूरी तरह से खो जाते हैं। आपको चाहे आप अपने बच्चों के साथ खेल रहे हो, उस समय आपके पास एक विशेष प्रकार का केमिकल निकलता है। उस केमिकल को आप उस स्टेट में निकाल कर, इसे हम एंकर करना कहते हैं। उस मोमेंट को आप विजुअलाइज करते रहिए, विजुअलाइज करते रहिए 10 से 15 मिनट तक कि कैसे आप पीक में जा रहे हैं। एक मोमेंट आएगा कि आपका माइंड खो जाएगा और आपके माइंड को ऐसा ही आनंद आएगा कि जैसे पूरी तरह से उस एक्टिविटी का मजा ले रहे हैं। जब आप इस मजे के पीक पर पहुंचेंगे उस समय आप अपनी दोनों हथेलियों को बंद कर लेंगे। हथेली जैसे ही बंद हो जाएगी, ये स्टेट यहीं ट्रिगर रहेगी। आप अपने कंधों को सीधा रखेंगे और इस स्टेट में आकर अब उस काम को पूरा करते हुए देखेंगे जिसे आप पूरा कर रहे हैं। मैं उसी तरह से देखा करता था कि मैं एक किताब लिखने के लिए अब टेबल पर बैठ रहा हूं, टेबल पर बैठकर मैं सोच रहा हूं, यूनिवर्स मेरे लिए नए आइडिया दे रहा है, मैं पेन उठा रहा हूं, किताब लिख रहा हूं, किताब लिखी गई है, मैं उसको एडिटर को भेज रहा हूं, एडिटर पूरा काम कर रहा है, मैं उसे ट्रांसलेटर के पास भेज रहा हूं और वो अब पूरी तरह से डाउनलोड भी कर रहे हैं लोग। फिर मैंने देखा कि मैं कोर्स बना रहा हूँ, कोर्स को बनाकर मैं उसका वेबिनार बना रहा हूँ, वेबिनार के बाद मैं उसकी वर्कशॉप बनाकर लोगों को दे रहा हूँ, लोग ज्वाइन कर रहे हैं। मैं इस कला को सिर्फ 7-8 दिन तक मैंने किया कि मैं अपने जोन में जाता था, जोन में जाकर मैं चुपचाप बैठ जाता था, मुट्ठियां बंद कर लेता था और दूसरी एक्टिविटी को इसी जोन से शुरू करता था। शर्त यही रहनी चाहिए कि जोन के आप पीक पर होने चाहिए इस एक्टिविटी को पूरा करने के लिए। अगर आप मरे हुए जोन से, अगर आप एवरेज जोन से किसी भी काम को शुरू करेंगे तो ये बेकार ट्रिगर शुरू हो गया। यही तो आप अपने बच्चों को समझाइए कि उसके पास जोन है कि वो खेल रहा है, वो मॉल में गया था, मस्ती के साथ खेला था, उसी जोन को याद दिलाते हुए उसको आप मैथमेटिक्स कराइए ना। आप कहेंगे ये तो मैजिक हो जाएगा। मैजिक आपके अंदर है, मैं कुछ नहीं कर रहा हूं, मैं तो टिप्स दे रहा हूं और इन टिप्स को 27 सालों से मैंने प्रयोग किया और इस तरह से मैंने इस कोर्स को बना लिया। आप भी इस कोर्स को, इस पूरे की पूरी टेक्निक का यूज कर सकते हैं। आप उस जोन को पकड़िए और जोन को पकड़कर अपनी एक्टिविटी को पूरा कर लीजिएगा। इस तरह से मैं आपको अब तक 5 एक्टिविटीज या 5 वर्कशॉप दे चुका हूं। I think 2 घंटे के लिए बहुत है आपके लिए। बाकी तो आप मेरे साथ जुड़ ही रहे हैं। जो लोग अब यहाँ से सीरियस हो रहे हैं, वो लोग जो अब सीरियस हो रहे हैं वो मेरे साथ रुक जाएं। जिन लोगों को, तीन ही तरह के लोग यहाँ पर होंगे। एक जो डिसाइड कर चुके हैं कि हाँ अब हमें नहीं करना, तो उनके लिए तो मेरे पास कुछ नहीं है। एक वो लोग हैं जो डिसाइड कर चुके हैं हाँ मैं तो ले रहा हूँ, जरा आप बताएं तो सही कहाँ है लिंक, मैं अभी आ रहा हूँ। और तीसरे कि वो जो अभी डिसीजन बनाने में मेरे से बात करना चाहते हैं, मैं उनके लिए यहाँ पर हूँ। और जब तक आपको अपनी क्लियरिटी नहीं मिलेगी तब तक मैं आपसे बात करता रहूंगा। एनीवे, ये सारी चीजें जो है आपके लिए फ्री हैं।
People get this life changing program. अब से जब से मैं ये प्रोग्राम दे रहा हूं, ये 35,000 प्लस जीएसटी पर दे रहा हूं। ये 41,772 रुपये का बैठता है, जिसके लिए वर्थ है 1,54,000 के बोनसेस। ये बोनसेस जैसे ही आप आज अपने आप को रजिस्टर करेंगे, कल से ये लिंक आपको मिलना शुरू हो जाएंगे। 8 तारीख से सभी मिलने शुरू हो जाएंगे। ये लिंक्स लाइफ लॉन्ग आप यूज करेंगे। यहाँ पर मेरी लाइफ मिलेंगी चीजें, मैं हिंदी में भी आपको दूंगा, इंग्लिश में भी लाइव दूंगा अपनी रिकॉर्डिंग, लेकिन ये वर्कशॉप लाइव होगी। लेकिन आज का स्पेशल ऑफर है। स्पेशल ऑफर से पहले मैं आपको ये दो राह दिखाना चाहता हूं। यह मेरा और आपका परिवार खड़ा है। हमारे परिवार के सामने आज 21वीं शताब्दी में ये सारी चीजें खड़ी है। एंग्जाइटी, ओसीडी, एडिक्शन, डिप्रेशन, आप नहीं मानते ये खड़े हैं? क्या ये सचमुच में ऐसी चीजें जो मैं ये कह रहा हूं कि नहीं नहीं ये नहीं है और मैं थोप रहा हूं, ये रियल है। आज हमारे बच्चों के अंदर violent addictions, panic attacks, violent behaviour, emotional setbacks आ रहे हैं। आज हमारे पास अनवांटेड नेगेटिव थॉट भरे पड़े हैं, साइकोसोमेटिक डिजीज पड़ी पड़ी। और दूसरी राह ये भी है कि आप इन्हें निकल कर, इनको सोल्व करके आप अपने आप को वेलनेस देना चाहते हैं। और याद रखिएगा, you have to take it seriously, because यही किसी शताब्दी की रियलिटी है। इसलिए मैं आपको जो प्रोग्राम अब दे रहा हूं, जितने लोग यहाँ पर आप डिसीजन ले चुके हैं कि वो मुझसे बात करना चाहते हैं या इसे ले रहे हैं, उनके लिए एक स्पेशल ऑफर है। ये 1,54,672 का नहीं है और ना ही ये 41,772 का है। ये मात्र मैं आपसे कहूं 15% ऑफ the cost है। जो मैं वैल्यू दे रहा हूं उसका 15% आपसे ले रहा हूं, और वो बैठता है 23,600। सुनिए, इंक्लूडिंग जीएसटी। इसमें मुझे जीएसटी भी देनी है। और याद रखिएगा, इसके साथ एक खास बात है कि ये 100% मनी बैक गारंटी के साथ है। अब आप इसमें 90% क्वेश्चंस को ओवर कर चुके होंगे। मनी बैक गारंटी की क्या खास बात रहेगी, मेरी बात को आप गौर से सुन सकते हैं। आप 2 या 3 दिन मेरी वर्कशॉप को करिएगा। रजिस्टर करने के बाद आप 2 दिन या 3 दिन पूरी तरह से मेरी वर्कशॉप को करिएगा, और 3 दिन के बाद आप मैसेज कर दीजिएगा मेरी टीम को या मुझे, I do not need this workshop. 1 घंटे के अंदर आपका पैसा आपके बैंक में मिलेगा।
इसे आप स्क्रीनशॉट भी ले लीजिएगा, रिकॉर्ड भी कर लीजिएगा। 3 दिन की वर्कशॉप करने के बाद आप अपना पैसा वापस लेंगे, इसमें कोई कट नहीं आएगा। 23,600 आपको वापस मिल जाएंगे। अब आपके पास कोई चॉइस नहीं है मना करने की, यानी कि या तो वो सारे फायदे जो अभी आपको गिनाए गए हैं, एलर्जीज हील करने से लेकर पेनफुल मेमोरी हो, आपकी सेल्फ इमेज हो, आपके बिजनेस मॉडलिंग हो, बिलीफ का ट्रांसफॉर्मेशन हो, आपको पर्सनल काउंसलिंग हो, इसी दौरान ये 23,600 में या तो ये हो रही होंगी और नहीं हो रही होंगी तो आप अपना पैसा वापस ले लीजिएगा। मुझे ऐसा पैसा बिल्कुल नहीं चाहिए जहां पर मेरे पास हैप्पी मनी नहीं हो, ना ही मेरा ऐसा कोई प्रोमिस है जो टीनेज वाला हो, because I am mature enough to give this offer to you. अब सवाल उठता है कि अब शेयर कैसे करें। यहां से हम शुरू कर रहे हैं। ये लिखा जरूर है कि नेक्स्ट 15 मिनट्स तक वैलिड है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं जब तक एक भी आदमी का सवाल यहां से पूरा नहीं हो जाता मैं इस लिंक को यहीं रखूंगा और मैं भी यहीं रहूंगा। और अब आप अपनी सीट को बुक कर सकते हैं, या तो नेट बैंकिंग के थ्रू या फिर डेबिट कार्ड के थ्रू, क्रेडिट कार्ड के थ्रू, यूपीआई के थ्रू। इस वक्त आपके चैट बॉक्स में एक लिंक आ चुका है। उस लिंक को जैसे ही आप यूटिलाइज करेंगे इमीडिएटली आपको पेमेंट करने की ऑप्शन मिल जाएगी। यह हमारा लास्ट वर्कशॉप का वेबिनार है, ये वर्कशॉप का लास्ट वेबिनार है जो आ रही है। हमारे पास लिमिटेड सीट है, बस आप जल्दी से अपनी सीट बुक कर लीजिएगा। बाकी अगर और इंफॉर्मेशन आपको चाहिए तो ये इंफॉर्मेशन यहाँ पर दी गई है। ये 38 घंटे का वर्कशॉप है, एक बार फिर मैं रिवाइज कर देता हूँ। ये 8 जुलाई को शुरू होगा, 21 जुलाई को समाप्त होगा। इसमें आपको छुट्टी नहीं लेनी है। वर्किंग डेज में 8:30 बजे से रात को 10:30 बजे तक 2 घंटे, और संडे को सुबह 9 से 6 बजे तक। बाकी दिन कभी भी आप मुझसे मिल सकते हैं, आपके पर्सनल इश्यूज मैं रिजोल्व करूंगा। यहां पर आप मिडास टच ट्रेनिंग का अपना बैंक अकाउंट है, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, यूटिलाइज कर सकते हैं। और हाँ, अगर आप गूगल पे या पेटीएम करना चाहते हैं तो यहाँ एक नंबर दिया गया है इसी स्क्रीनशॉट पर, और ये डिटेल दी गई है कि आपके पास नंबर है 798731552444। ये नंबर मेरे बिजनेस पार्टनर कुसुम का है। Thank you all, so nice of you. अगर जो लोग अभी पेमेंट कर रहे हैं वो कर सकते हैं, और ये लिंक यहीं पर रहेगा। Thank you very much. अपना ध्यान रखिएगा, आगे बढ़ते रहिएगा।